नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Doubtnut की इस लाइव क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है अमित और मैं हूं आपका सामाजिक विज्ञान का अध्यापक। बच्चा पार्टी फटाफट से आ जाओ, एक history की क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जल्दी से आ जाइए क्योंकि आज हम एक नया चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, है ना, an empire across three continents. फटाफट से आ जाइए और फटाफट से आगे जो है इस क्लास को JOIN कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा इस चैप्टर को जान लेते हैं, समझ लेते हैं कि बेसिकली जो चैप्टर है ये चैप्टर जो है क्या कहना चाहता है। अच्छा, चैप्टर का थोड़ा नाम पढ़ो। मैं हमेशा आपको बोलता हूं कि जब भी किसी चैप्टर की शुरुआत करो, जब भी कोई अध्याय पढ़ो तो उस अध्याय का जो है नाम आप ठीक से पढ़ा करो पहले, है ना। नाम जो है उससे समझा करो, नाम में छुपा क्या है, क्योंकि होता यह है कि पूरे चैप्टर के नाम में ही ना पूरे चैप्टर का सार होता है, है ना। जो आउटलाइन होती है वो उसके नाम में छुपी हुई होती है कि बेसिकली बोलना क्या चाह रहा है। तो यहां पर चैप्टर जो है वो क्या है बेसिकली, तो चैप्टर जो है वो तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, है ना। यहां पर तीन महाद्वीपों की बात हो रही है और उसमें जो साम्राज्य फैला हुआ है, साम्राज्य को हम क्या बोलते हैं, किंगडम बेसिकली, है ना। तो बेसिकली एम्पायर जो होता है, किंगडम जो होता है, बड़े बड़े किंगडम जो होते हैं उन्हें हम क्या बोल देते हैं, उन्हें हम जो साम्राज्य के नाम से जानते हैं। और यहाँ पे तीन महाद्वीपों की बात हो रही है और यहाँ पे किस साम्राज्य की बात हो रही है, तो यहाँ पर रोमन साम्राज्य की जो है बात हो रही है, है ना। चलिए अब थोड़ा सा हम पीछे चलते हैं, है ना, और ज्यादा पीछे चलते हैं। आप याद करो दूसरे चैप्टर में हमने किसके बारे में बात की थी, दूसरे चैप्टर में जो हमने मेसोपोटामिया के बारे में बात की थी, अगर आपको याद हो, मेसोपोटामिया की जो सभ्यता है उसके बारे में बात की थी। और पहले चैप्टर में, पहले चैप्टर की अगर हम बात करूं तो उसमें हमने क्या पढ़ा था, उसमें जो है हमने बेसिकली जितने भी ये जो चीजें चल रही थी, कौन सी चीजों की बात कर रहा हूं मैं, जो हम पहले इंसान थे, जहां पहले इंसान तो थे नहीं हम, पहले क्या थे भैया, पहले हम बंदर हुआ करते थे, एप्स थे भैया, होमोसेपियंस थे हम, उन्हीं की तो संतान है हम भाई, उन्हीं के तो हम डिसेंडेंट्स हैं, है ना, उन्हीं के तो हम क्या है भाई, उन्हीं के तो हम डिसेंडेंट्स हैं ना। तो इनकी ही हमने बात की थी कि कैसे जो हम इंसान बने, आज के टाइम पर हम जो है इतने ज्यादा विकास हमारा हो चुका है, इतने ज्यादा इवॉल्व हो चुके हैं चीजों में। तो इन सारी चीजों की हमने बात ऑलरेडी की पहले चैप्टर में, है ना। यहां पे ना एक दो धागा जो है वो पकड़े रहना, तभी चीजें जो है समझ में आएंगी आपको। पहले चैप्टर में हमने यही पढ़ा। अगर मैं दूसरे चैप्टर की बात करूं, दूसरे चैप्टर में हमने क्या पढ़ा था, दूसरे चैप्टर में हमने देखा कि इंसान जो है थोड़ा सा क्या हो जाता है, डेवलप हो जाता है, विकास हो जाता है इंसान का, इवॉल्व करता है समय के साथ साथ। लोग जो है खेती करना सीख जाते हैं, है ना, पहले गुफा में रहते थे, घर बनाना सीख जाते हैं। और यहां पर एक सभ्यता का विकास होता है जिसे हमने बोल दिया मेसोपोटामिया सभ्यता। उसी टाइम पर हमारी सिंधु घाटी सभ्यता, मिस्र की सभ्यता, चीन की सभ्यता, ये सारी जो सभ्यताएं हैं उभर रही थी। इंसान जो है रहना सीख रहा था, एक सिविलाइज्ड हो गया था, सब सभ्य हो गया था इंसान, इंसान को जीना आ गया था। अब तक क्या था भाई, इंसान जो है जानवर की तरह जी रहा था, है ना। जानवर की तरह मतलब शिकार कर लेगा, शिकार करके खाना खा लेगा। उसकी, इसके जीवन का मेन एम था क्या, जिंदा रहना। और जिंदा रहने के लिए क्या चाहिए, खाना चाहिए बस, है ना। आज की टाइम पे आप जानवर जो देखते हो उनका मेन जो काम होता है वो क्या होता है कि अपने आप को सर्वाइव कैसे करना है, उसके लिए उन्हें खाना जरूरी है, है ना। और खाने के लिए ही वो जीते हैं बस, उनका बाकी और मेन काम कोई नहीं होता। अब इंसानों की तरह जो है उनकी लाइफ में कोई लक्ष्य नहीं होता, कुछ भी नहीं होता। तो हम इंसानों की बात करें तो हम इंसान भी पहले ऐसे हुआ करते थे, आज से दस हजार बीस हजार साल पहले, है ना। फिर धीरे धीरे चीजें इवॉल्व हुई, है ना, धीरे धीरे चीजें जो है, चीजों का विकास होना शुरू होता है और हम देखते हैं कि हम एक सभ्य इंसान बन जाते हैं, हम अपने एक सभ्य समाज की जो है स्थापना करते हैं। वो हमने दूसरे चैप्टर में देखा मेसोपोटामिया में, है ना। दो नदियों के बीच में टिग्रिस, टिग्रिस नदी थी, यूफ्रेट्स नदी जो थी, इन दोनों नदी के बीच में जो है एक सभ्यता बसी।
उसको जो हमने मेसोपोटामिया सभ्यता बोल दिया। अब बात हो रही है थोड़े से और आगे की, है ना। अब हम क्या पढ़ेंगे, अब हम बात करेंगे तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, इनकी हम बात करेंगे। अब यहां पर कौन से, किसकी बात हो रही है यहां पर बेसिकली, तो अभी मैं यहां पर बता देता हूं आपको, यहां पर रोमन साम्राज्य की बात हो रही है, है ना। रोमन साम्राज्य ने तीन महाद्वीपों पर राज किया था, उसकी बात हो रही है। तीन महाद्वीप कौन से थे, तो यूरोप, अफ्रीका और हम बात कर लेते हैं एशिया की, है ना। ये तीन महाद्वीपों पे जो है रोमन साम्राज्य ने राज किया और कैसे जो है मेसोपोटामिया था उस टाइम का, कैसे कैसे जो होता है, कैसे कैसे आप बोल सकते हो रोमन साम्राज्य के अधीन आता है, उसकी हम बात करेंगे। यानी कि हमारी स्टोरी जो है वहीं से शुरू होगी। होता है ना, जैसे आप मूवीज वगैरह देखते हो, कुछ भी देखते हो, तो उसमें क्या होता है, उसमें जो है पार्ट वन जो होता है और पार्ट टू जो होता है, पार्ट टू की स्टोरी जो है वन के एंडिंग में खत्म होती है। जहां से वन का पार्ट वन पार्ट जो है खत्म हुआ होगा, वहां से दूसरे पार्ट की जो है स्टार्टिंग होती है। तो ऐसे आप समझ लो। अब क्या था भाई, मेसोपोटामिया हम देखेंगे धीरे धीरे क्या होगा, डिक्लाइन होने लगेगा। मेसोपोटामिया की जो सभ्यता है धीरे धीरे डिक्लाइन होने लगेगी और उसके बाद क्या होगा, नई नई जो सभ्यताएं हैं, नए नए जो लोग हैं, वो आके क्या करेंगे, वो आके जो है यहां पर राज करेंगे, ठीक है। तो वही जो है हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं कि तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, मतलब तीन महाद्वीपों में साम्राज्य फैला हुआ था, उसकी जो है हम डिटेल में बात करने वाले हैं। कौन से तीन महाद्वीप थे, कौन से साम्राज्यों की बात हो रही है, उसकी हम जो है बात करेंगे। फटाफट से बताओ क्लियर हुआ या नहीं हुआ, जल्दी से बोलो, हाँ या ना, हाँ या ना। अरे क्लियर हुआ, आउटलाइन जो है क्लियर हुई, फटाफट से बोलो। आज लेक्चर नंबर वन ही देखेंगे, एक पहला पहला लेक्चर है आज, पांच से छह या सात पार्ट में जो है पूरा लेक्चर खत्म होगा और धीरे धीरे करके जो है ये मैं लाऊंगा। और हाँ, इसके बाद जब ये चैप्टर खत्म हो जाएगा उसके बाद मैं एक इस चैप्टर का वन शॉट भी दे दूंगा, एक से डेढ़ घंटे का लेक्चर होगा, है ना। उसमें जो है आप बोल सकते हो पूरा जो चैप्टर है डेढ़ से दो घंटे में मैं क्लियर करवा दूंगा, पूरा टॉपिक कंप्लीट करवा दूंगा, ठीक है ना। इसके पहले हम धीरे धीरे पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, उसके बाद क्या करेंगे हम, उसके बाद जो है धीरे धीरे हम क्या करेंगे, इस चैप्टर का वन शॉट भी ले आएंगे और वन शॉट जो है आपके मेन वाले चैनल पे आ जाएगा, ठीक है। वहां पे थोड़ा सा प्रमोशन कर देंगे अपने इस आर्ट वाले चैनल का, क्योंकि यहां पर जो है क्राउड बढ़ाना बहुत ज्यादा जरूरी है। और आपके भी कोई यार दोस्त हैं, अगर आप आर्ट्स के हो, उनसे भी जो है चैनल शेयर कर देना, ठीक है, ताकि जो है सब्सक्राइबर बेस बढ़ सके, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं भाई, और थोड़ा सा इंट्रोडक्टरी पार्ट देख लेते हैं, ठीक है, थोड़ा सा देख लेते हैं जो भी इंट्रोडक्शन हमारा, जो भी परिचय है इस चैप्टर का वो देख लेते हैं। तो देखो मेसोपोटामिया में जो है साम्राज्यों की स्थापना के बाद, अब देखो हमने मेसोपोटामिया पे जो है अपना चैप्टर खत्म किया था पिछला, मेसोपोटामिया की सभ्यता के बारे में जो है पिछले चैप्टर में पढ़ा। अब हुआ क्या भाई, मेसोपोटामिया में जो है साम्राज्यों की स्थापना के बाद जो है दो दो शताब्दियों में, शताब्दी क्या होती है मतलब दो शताब्दियों में आप बोल सकते हो 200 सालों तक, है ना, दो शताब्दी 200 वर्षों तक जो है साम्राज्य निर्माण के विभिन्न प्रयास पूरे क्षेत्र में और इसके पश्चिम और पूरब के क्षेत्र में हुए। अब हुआ क्या भाई, है ना, यहां पर जब पूरी तरह से विकास हो गया मेसोपोटामिया के, यहां पर देखा जाता है दो दशकों तक, दो शताब्दियों तक क्या होता है यहां पर उनके समाज का निर्माण होता रहता है विभिन्न विभिन्न क्षेत्रों पर, और यहाँ पे अलग अलग साम्राज्य जो होते हैं वो राज करते रहते, राज करने लगते हैं। अब क्या हुआ सुनो, अब क्या हुआ सुनो, चलिए अब हुआ क्या देखो, छठी छठी शताब्दी ईसा पूर्व में, छठी शताब्दी ईसा पूर्व की बात हो रही है, तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जो है जो ईरानी थे, है ना, ईरानी के जो असीरियन साम्राज्य था, मैंने बताया था आपको, याद करो कि भैया इन्हें किसने हराया था, मेसोपोटामिया में जो है असीरियंस ने जो है हमला कर दिया था। असीरियन जो साम्राज्य था ये उधर ही का पार्ट था, ये मेसोपोटामिया का ही हिस्सा हुआ करता था। इसने क्या किया था, इसने जो हमला कर दिया था। असीरियन एक जगह का नाम था, वहां पे लोग जो है असीरियन भाषा बोला करते थे। ये भी मेसोपोटामिया सभ्यता का एक हिस्सा हुआ करता था। ये क्या करता है भाई, इस साम्राज्य के जो है प्रमुख हिस्सों पर जो है नियंत्रण स्थापित कर लेता है। पूरे मेसोपोटामिया में छठी शताब्दी ईसा पूर्व तक जो है यहाँ पर जो ईरान के जो असीरियन साम्राज्य होता है, ईरान का जो असीरियन साम्राज्य होता है वो ज्यादातर हिस्से पर जो है कब्जा कर लेता है। किस हिस्से की बात कर रहा हूं मैं, मैं मेसोपोटामिया के हिस्से की बात कर रहा हूं। थोड़ा सा ना चीजों को जोड़ते रहना है ना। अभी हम किसकी बात कर रहे थे पिछले चैप्टर में, हम मेसोपोटामिया की बात कर रहे थे। अब इसमें हम किसकी बात कर रहे हैं, हम जो है ये देखेंगे कैसे जो है मेसोपोटामिया का जो है पतन होता है, डिक्लाइन होता है, और यहां पर दूसरे जो साम्राज्य होते हैं उनका उदय होना शुरू होता है। ठीक है, तो यहां पर अब तक क्या देखा हमने, अब तक देखा हमने कि भाई जो असीरियन जो साम्राज्य था इसका क्या होता है भाई, ये जो है ज्यादातर हिस्से पे जो है कब्जा कर लेता है। किसकी बात कर रहा हूं मैं, मेसोपोटामिया की बात कर रहा हूं। मेसोपोटामिया आज के टाइम पर कहां पे है, तो आज का जो ईरान का इलाका देखते हो ना, ईरान इराक वगैरह जो है इधर साइड के जो जितने भी इलाके हैं उसमें जो है मेसोपोटामिया सभ्यता का विकास हुआ था। ठीक है, चलिए अब क्या हुआ भाई, व्यापार के नेटवर्क है ना, व्यापार के नेटवर्क जमीन के साथ साथ भूमध्य सागर के तटों पर भी विकसित हुआ। अब भाई जब इन्होंने क्या किया, जब इन्होंने असीरियन लोगों ने जो है कब्जा कर लिया तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है अपना व्यापार का नेटवर्क भी बढ़ाया। अब भैया होता है कि हर साम्राज्य में क्या होता है, व्यापार पे ही पूरी जो अर्थव्यवस्था है वो टिकी होती है। तो यहां पर हुआ क्या भाई, यहां पर ये जो असीरियन लोग थे इन्होंने आप बोल सकते हो पूरा जो भूमध्य सागर है हमारा है ना, इनके तटों पर क्या किया भाई, पूरा जो एक व्यापार व्यापार का जो है नेटवर्क विकसित कर लिया। विकसित कैसे कर लिया भाई, तो इनके एक फायदा, इनके बहुत ज्यादा आप बोल सकते हो इन्हें फायदा था। किसको भाई, मेसोपोटामिया को। अब हुआ क्या देखो, यहां बीच में मेसोपोटामिया था बीच की, और इधर साइड की हम बात करें, इधर था भाई हमारा मिस्र, मिस्र की जो संस्कृत है, मिस्र की जो सभ्यता, इधर क्या था भाई, इधर जो था हमारा सिंधु घाटी, सिंधु घाटी है ना। अब यहां पे जो मेसोपोटामिया थे ना, ये दोनों तरफ से क्या करते थे, दोनों तरफ से जो है ट्रेड किया करते थे, दोनों तरफ से व्यापार किया करते थे, है ना, और इनका भी व्यापार देखने को मिलता है। तो ऐसे कई सारे हमें सबूत मिलते हैं कि दोनों जो है आपस में, तीनों जो है आपस में बहुत ज्यादा व्यापार किया करते थे। ठीक है, किसकी बात कर रहा हूं मैं, मेसोपोटामिया, मिस्र की सभ्यता और सिंधु घाटी सभ्यता की बात कर रहा हूं। तीनों में जो आपस में क्या हुआ करता था, व्यापार हुआ करता था। ठीक है, तो इन्होंने जो है अपनी व्यापार की जड़ों को भी मजबूत कर लिया था। अब क्या हुआ भाई, पूर्वी मध्य सागर में, है ना, पूर्वी मध्य सागर की हम बात करूं, इसमें क्या हुआ, पूर्वी मध्य सागर में जो यूनानी शहरों और उनके उपनिवेशों को जो है व्यापार में सुधार से लाभ हुआ। इन परिवर्तनों पर जो है परिणाम था। समझ में आ गया यहाँ, यानी कि जो, जो <clears throat> इनके जो उपनिवेश थे, किसके उपनिवेश की बात कर रहा हूं मैं, असीरियन साम्राज्य के जो उपनिवेश थे जहां पर इन्होंने कब्जा कर रखा था, उनको जो है बहुत लाभ हुआ, है ना। यहां पर किसकी बात हो रही है, यहां पर यहां पर यूनानी शहरों की बात हो रही है। यूनानी शहरों में जो है इसका फायदा देखने को मिला। इन परिवर्तनों का जो है प्रमाण था। काला सागर, यहां पर किसकी बात हो रही है, काला सागर की बात हो रही, ब्लैक सी की बात हो रही है। काला सागर के उत्तर में जो है खाना खान बदोश लोगों के साथ जो है घनिष्ठ व्यापार से भी जो है उन्हें लाभ हुआ। और भाई जो खान बदोश जो लोग थे, है ना, इनसे जो है ये जो खान बदोश लोग कौन थे बेसिकली, जो ये जो अलग अलग जो संस्कृत के लोग हैं, अलग अलग जो एथनिक ग्रुप्स के लोग हैं, वो खान खान बदोश इन्हें लोग बोला जाता था बेसिकली। इनसे भी जो है इनके काफी अच्छे खासे संबंध थे। अब क्या हुआ भाई, अधिकांश भाग के लिए जो है एथेंस और स्पार्टा जैसे शहर राजनागरिक जीवन का केंद्र बिंदु थे। और भैया आपने उस टाइम पर सुना होगा ये जो एथेंस, स्पार्टा, ये क्या थे भाई, ये बड़े बड़े जो है साम्राज्य हुआ करते थे। ये कहाँ के साम्राज्य थे तो आपको पता होना चाहिए, ये जो थे एथेंस और स्पार्टा ये मिस्र के साम्राज्य थे। ये उस टाइम पर बड़े बड़े जो है शहर हुआ करते थे, है ना। यूनानी राज्यों में से जो है चौथी शताब्दी ईसा पूर्व का अंत हो गया, है ना। अब यहाँ पे बात होती है कि भाई चौथी चौथी शताब्दी ईसा पूर्व के अंत में क्या होता है भैया, यहाँ पर जो ये जो साम्राज्य होता है जो इसका अंत हो जाता है, है ना। किसका अंत हो जाता है, इसका असीरियन साम्राज्य का, है ना। चौथी ईसा पूर्व तक देखा गया ये असीरियन साम्राज्य का जो अंत हो जाता है। कितने वर्ष चला, तो छठवीं ईसा पूर्व से लेके चौथी ईसा पूर्व तक, तो यहाँ यानी कि आप बोल सकते हो दो सौ, है ना, दो सौ ईसा पूर्व तक जो है राज चला इनका। तो आप देखोगे वही तो बात हो रही थी यहाँ पर, है ना, दो शताब्दियों तक, है ना। ये जो मेसोपोटामिया की साम्राज्य जो थे इन्होंने दो शताब्दियों तक जो है बहुत ज्यादा यहां पर राज किया। अब क्या होता है सुनो, अब होता यह है मैसेडोन साम्राज्य के शासक जो है अलेक्जेंडर ने कई सैन्य अभियान चलाए। अब यहां पर क्या होता है आप देखो, जैसे जैसे चीजें आगे बढ़ेंगी, यहां पर एक राजा हुए जिनका नाम था भाई सिकंदर, अलेक्जेंडर इन्हें बुलाते थे, अलेक्जेंडर, ठीक है, सिकंदर, इन्हें हिंदी में बोलते हैं सिकंदर। तो यहां पर देखा गया फिर जब 200 वर्ष राज करने के बाद यहां पर एक नई ताकत आती है, तो एक मैसेडोन नाम का साम्राज्य हुआ करता था, उसके जो राजा थे अलेक्जेंडर, ये क्या करते हैं भाई, ये जो है आप बोल सकते हो अपना एक्सपेंशन करना शुरू करते हैं, अपने राज को जो है बढ़ाते हैं, है ना। ये किसके पुत्र थे, तो राजा फिलिप के जो है ये पुत्र थे, और इनका सपना था कि पूरी दुनिया पे जो है कैसे कब्जा किया जाए। अब होता क्या भाई, मैकडोन साम्राज्य के शासक जो है अलेक्जेंडर के ने जो है कई सैन्य अभियान चलाए और उत्तरी अफ्रीका के कुछ शहरों पर, हिस्सों पर जो है विजय प्राप्त कर ली। अब इन्होंने क्या किया भाई, उन्होंने उत्तरी अफ्रीका का जो कुछ शहर थे भाई वहां पर जो है विजय प्राप्त कर ली। पश्चिमी एशिया, ईरान, ब्यास तक पहुंच गए भाई। ब्यास नदी ये हमारे इंडिया में ही थी, कहां पर है भाई ब्यास नदी, कहां पर है याद करो भाई, ये आज का जो पाकिस्तान वाला हिस्सा है, ये इंदस रिवर जो है इसके साइड में जो आप इसके पास में आपको मिल जाएगी हमारी ब्यास नदी। आज का जो सिंध वाला इलाका है उधर साइड जो आपको ये ब्यास नदी देखने को मिल जाएगी। यहां तक पहुंच गया था। फिर यहां के बाद जो है इसकी सेना बहुत थक जाती है, इसलिए ये आगे नहीं बढ़ता। और दूसरा कारण ये भी था, उस टाइम पर मगध साम्राज्य था, है ना। मगध साम्राज्य की हम बात करें, मगध साम्राज्य के जो राजा थे वो काफी शक्तिशाली थे, धनानंद नाम था इनका, धनानंद जी। उसकी वजह से जो है ये इनकी सेना आगे बढ़ने से मना कर देती है, ठीक है। तो ब्यास नदी तक जो है ये अपने आप राज को जो है एक्सपेंड कर लेते हैं, है ना। तो यहां पर ये इतनी चीज समझ में आई। अब क्या हुआ देखो, अब तक जो था यहां पर किसका राज था भाई, अब तक जो यहां पर असीरियन का राज था, 200 वर्ष तक इनका राज रहा। उसके बाद यहां पर देखा गया मैकेडोनिया जो एम्पायर है, मैकेडोनिया जो एम्पायर है, इसके जो राजा थे क्या नाम था इनका, सिकंदर नाम था, अलेक्जेंडर नाम था इनका। ये जो है यहां पर रूल करने लगते हैं, ठीक है। अब क्या हो गया भाई, अब हुआ क्या भाई, हुआ ये कि इनकी भी मौत हो जाती है। सिर्फ बत्तीस से चौंतीस वर्ष की आयु के बीच में जो है सिकंदर की मौत हो गई, मलेरिया से मौत हुई थी इसकी। अब जब हुआ क्या भाई, इसने बहुत बड़े साम्राज्य पर राज तो कर लिया, लेकिन उसको जो है इकट्ठा नहीं कर पाया, इसको संभाल के नहीं रख पाया, उसको एक कंसोलिडेट नहीं कर पाया। तो होता क्या है, इसकी मौत की बात जो है, इसके पूरा जो उसका पूरा साम्राज्य होता है ये बिखरने लगता है, है ना। और जब बिखरने लगता है तो दूसरी जो शक्तियाँ होती हैं वो जो है सामने आती हैं। उसमें से एक शक्ति थी भाई रोम साम्राज्य, है ना। रोम कहाँ पर है? आज का जो इटली आपको दिखता है ना, इटली, इटली का एक शहर है रोम, इसकी हम बात करेंगे। इटली का जो है ये साम्राज्य था बहुत बड़ा, और रोम साम्राज्य इसका नाम पड़ा। फिर जो आ, होता क्या है देखो, अब जो होता है ये हमेशा याद रखना, जैसे बहुत बड़ा एम्पायर है, जब कोई एक राजा जो है कमजोर पड़ता है ना, तो जो छोटे छोटे साम्राज्य जो होते हैं ना, ये अपने आप को जो है स्वतंत्र घोषित करना शुरू कर देते हैं, है ना, अपने आप को फ्रीडम देना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, जब अलेक्जेंडर की मौत हुई तो इतने बड़े साम्राज्य को संभालने वाला कोई था नहीं, ठीक है, इतने बड़े साम्राज्य को संभालने वाला कोई भी नहीं था। तो इस वजह से क्या हुआ, इस वजह से यह देखा गया कि यहाँ पर होता क्या है भाई, यहाँ पर जो एक नया साम्राज्य उभरता है जिसका नाम था रोम साम्राज्य। और ये जो रोम साम्राज्य है यही क्या करेगा, यही जो है तीन महाद्वीपों में जो है फैल जाएगा और कई लंबे समय तक जो है ये राज करेगा, ठीक है। फिर ये भी इसके बाद इसका भी पतन शुरू होगा, लेकिन वो बात की कहानी है, वो अगले चैप्टर में पढ़ेंगे हम जब इस्लाम का उदय होता है, लेकिन वो बात की कहानी है। लेकिन हाँ, इसके बाद क्या हुआ भाई, इसके बाद जो है यहाँ पर रोम साम्राज्य जो है आ जाता है। इतना बताओ, जल्दी से बताओ, समझ में आया या नहीं आया, फटाफट से बोलो हाँ या ना, जल्दी से बोलो हाँ या ना, बोलो बोलो जल्दी से बोलो, है ना। तो आप जो है आपको थोड़ी सी जो कहानी है आप थोड़ी सी रिलेट कर पाओगे, है ना, कहानी जो है थोड़ी सी आप रिलेट कर पाओगे, फटाफट से बोलो हाँ या ना, क्लियर हुआ ना। तो कहानी थोड़ा सा आपको जोड़ते रहना है। चलिए अब बात कर लेते हैं रोमन साम्राज्य के बारे में कि कैसे कैसे जो है इसका उदय हुआ। तो देखो रोम साम्राज्य का जो है विस्तार दूर दूर तक था। इसके विशाल राज्य जो है क्षेत्र में वर्तमान का यूरोप है ना, और वह अर्धचंद्रकार क्षेत्र, जो भी सेमी जो मून जो होता है ना, एक पूरा जो एरिया होता है, अर्थात पश्चिमी एशिया, जो पूरा पश्चिमी एशिया जो है, पूरा पश्चिमी एशिया मान लो, है ना, आज का जो है वर्तमान यूरोप जो है, पूरा यूरोप, पश्चिमी एशिया और उत्तरी अफ्रीका हो गए ना तीन। मैंने क्या बोला, तीन महाद्वीपों पर फैला हुआ साम्राज्य, मतलब एक ऐसा साम्राज्य जिसका तीन महाद्वीपों पर कंट्रोल था। कौन कौन से महाद्वीप थे वो? एक तो ये यूरोप हो गया, है ना, एक यूरोप हो गया, दूसरा कौन सा हो गया हमारा एशिया, और तीसरा कौन सा हो गया हमारा अफ्रीका। मतलब मैं ये नहीं कहता कि पूरे अफ्रीका पे राज था इनका, कि पूरे एशिया पे राज था, पूरे यूरोप पे राज था, लेकिन इन तीनों ही कॉन्टिनेंट पे जो है कुछ कुछ भागों पे जो है इनका राज था। जैसे कि मैं बात करूँ पश्चिमी एशिया की, पश्चिमी एशिया की हम बात करें तो पश्चिमी एशिया में कौन थे? तो पश्चिमी एशिया में जो है हमारे, आप बोल सकते हो पश्चिमी एशिया का जो एशिया का जो पश्चिमी भाग है इस पर इनका कंट्रोल था, है ना। अफ्रीका का जो उत्तरी भाग है इस पर इनका कंट्रोल था, है ना, और आधे ऑलमोस्ट पूरे यूरोप पे जो है इनका कंट्रोल था। तो तीन महाद्वीपों पे जो है इनका बड़ा सा कंट्रोल हुआ करता था, ठीक है। तो इतना जो है आपको पता होना चाहिए, तीन महाद्वीपों पे जो है इनका कंट्रोल हुआ करता था, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं आगे। तो रोमन साम्राज्य जो है अनेक स्थानीय संस्कृतियों एवं भाषाओं के वैभव से संपन्न था। अब यहां पर हम बात करें पूरे रोमन साम्राज्य की, तो इनके साम्राज्य में जो है अनेक भाषाएं थी और अनेक संस्कृतियां थी। लोग जो है अच्छे से रहते थे, खुशी से रहते थे, मिलजुल कर रहते थे और अलग अलग भाषाओं को जो है बोला जाता था और यहां पर अलग ही संस्कृत से जो है और भाषाओं से जो है पूरा रोमन साम्राज्य संपन्न था। लेकिन इस साम्राज्य की अर्थव्यवस्था में जो है दास श्रम का बहुत अधिक बोलबाला था। तो यहाँ पर वही सिस्टम था, दास का सिस्टम, यानी कि जो बड़े बड़े जो कुलीन वर्ग के लोग थे, बड़े बड़े जो आप बोल सकते हो जो फ्यूडल जो थे लॉर्ड बेसिकली आप बोल सकते सामंत जो हिंदी में बोलते हैं सामंत बड़े बड़े जमींदार वगैरह जो थे, ये अपने साथ क्या रखते थे भैया? अपने पास में जो है दास रखा करते थे। दास श्रम जो है है ना, जो गुलामी जो है, आप बोल सकते हो जो दास लोग हैं वो रहा करते थे इनके। ठीक है, चलिए गुलाम बोला जाता था इन्हें। पांचवी शताब्दी में क्या हुआ भाई? पांचवी शताब्दी एवं उसके पश्चात के समय में जो है पश्चिम में रोमन साम्राज्य टूट गया, लेकिन अपने पूर्वी भाग पर यह साम्राज्य अपवाद स्वरूप समृद्ध बना रहा। अब यहाँ पे होता क्या देखो, एक बहुत बड़ा जब साम्राज्य हो जाता है ना तो कभी ना कभी टूटता है, याद रखना हमेशा। कोई भी साम्राज्य जो है बहुत ज्यादा विस्तार होगा उसका तो वो कभी ना कभी टूटेगा, सौ साल, दो सौ साल, तीन सौ साल। अब यहाँ पे बोला जा रहा है पांचवी शताब्दी तक आते आते, पांचवी शताब्दी के पश्चात आते आते भैया जो पश्चिमी भाग होता है रोमन का, है ना, वो टूट जाता है, है ना, बहुत सारे हिस्सों में बढ़ जाता है। उसके भी अलग कारण थे, वो भी हम जानेंगे। इस्लाम का उदय होता है, फिर इस्लाम जो होता है उसका राज बहुत पीक पे चढ़ता है। तो यहाँ पे आप देखोगे पश्चिम में जो रोमन साम्राज्य जो था ये टूट जाता है, लेकिन जो उत्तरी पूर्वी भाग होता है, है ना, पूर्वी भाग जो होता है ये बिल्कुल सही और संपन्न बना रहता है। अब क्या हुआ भाई, रोमन के इतिहासकारों के पास जो है स्रोत सामग्री। अब यहाँ पर एक, एक क्वेश्चन ये आता है कि सर रोमन साम्राज्य के बारे में हमें इतनी सारी चीजें पता कैसे चली कि रोम साम्राज्य में इतनी चीजें हुआ करती थी, इतने राजा जो थे इन्होंने राज किया, है ना, सीनेट सिस्टम चला करता था यहाँ पर, तो ये जो चीजें हमें पता कैसे चली, है ना, कोई तो सोर्सेज होंगे भाई, कुछ तो हमारे पास सबूत होंगे, उसके उसके बल पे जो हमें पता लगा है, तो उसमें हमें बहुत सारी चीजें मिली है, है ना। तो देखो यहाँ पर वही लिखा हुआ है, रोम के इतिहासकारों के पास जो है स्रोत सामग्री का पर्याप्त भंडार है, है ना। रोम के जो इतिहासकार हैं, जो रोम के इतिहासकार कौन होते हैं, जो इतिहास की व्याख्या करते हैं, है ना, उनके पास क्या है भाई, उनके पास जो है बहुत पर्याप्त मात्रा में सामग्री है। सामग्री, इस संपूर्ण स्रोत सामग्री को जो है तीन वर्गों में बांटा गया है, और इस सामग्री को ही इन्होंने तीन वर्गों में बांटा है। पहला है पाठ्य सामग्री, दूसरा प्रलेख या दस्तावेज, और दूसरा है भौतिक अवशेष, है ना। यानी कि पहला क्या भाई, जो पाठ्य सामग्री जो है, यानी कि जो भी आप बोल सकते हो बहुत बड़े बड़े बड़ी जो पुस्तकें वगैरह मिली हैं, जो लिखी गई हैं उस टाइम पर, उसमें मिलता है। तीसरी भाई प्रलेख या दस्तावेज। अब होता है ना कि कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह मिलते हैं, कुछ प्रलेख मिलते हैं। प्रलेख का मतलब क्या होता है, प्रलेख होते हैं इंस्क्रिप्शंस, यानी कि जैसे मान के चलो ये बहुत बड़ा क्या है, ये बहुत बड़ी हार्ड सरफेस है, हार्ड रॉक है, इस पे आप कुछ भी लिख दो, है ना, कुछ भी लिख दो, कुछ भी नक्काशी कर दो, तो वो क्या हो जाएगा, वो प्रलेख हो जाएगा। तो बहुत सारे हमें दस्तावेज मिले हैं, प्रलेख मिले हैं, कुछ पाठ्य सामग्री मिली है। पाठ्य सामग्री का मतलब क्या होता है कि भैया बहुत सारी जो बड़े बड़े जो हिस्टोरियंस वगैरह हुए, उन्होंने कुछ लिखा था रोमन साम्राज्य के बारे में, जिन्होंने आँखें देखा, आँखों देखा कुछ लिखा जो है, उसको पाठ्य सामग्री में देख लेंगे, है ना। जो चीजें हमें मिली है पत्थरों पर लिखी हुई, खंभों पर लिखी हुई, है ना, जो बड़े बड़े जो महल थे उन पर लिखी हुई मिली है, उनसे हमें सबूत मिलते हैं। और तीसरी क्या है, भौतिक अवशेष। भौतिक अवशेष मतलब जैसे खुदाई वगैरह हुई, कुछ हमें चीजें मिली, है ना, कुछ हमें अवशेष मिले, उससे जो हम पता लगा लेते हैं बेसिकली कि उस टाइम पर जो है रोमन साम्राज्य कैसा हुआ करता था। समझ में आ गया बेटा? हाँ, एक एक सब करवाएँगे भैया, सर एक ही है आपके तो बेटा एक एक चीज जो हम करवाएँगे, ठीक है। इतना बताओ क्लियर हुआ या नहीं हुआ, फटाफट से बोलो हाँ या ना, हाँ या ना, क्लियर है या नहीं है, जल्दी से बोलो फटाफट से, क्लियर हुआ या नहीं हुआ? आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अब बात कर लेते हैं समकालीन इतिहासकार द्वारा जो लिखित उस काल का जो इतिहास वर्ष वृत्तांत कहलाता है, कहलाता था, क्योंकि वे वृत्तांत प्रतिवर्ष लिखे जाते थे। अब सुनो यहाँ पर वृत्तांत बेसिकली क्या होता था, जो इतिहासकार लिखा करते थे, है ना, जो सम, समकालीन इतिहासकार हैं जो बेसिकली उस टाइम के, है ना, जो हमारे समकालीन मतलब जो हमारे एंशिएंट टाइम के जो है, मेडिवल टाइम के, सॉरी मेडिवल टाइम के जो हमारे इतिहासकार हैं, हाँ, तीन होते हैं ना, एंशिएंट होता है, मेडिवल होता है और एक मॉडर्न होता है। तो हमारे जो दूसरे मतलब एंशिएंट से भी आगे जो है, है ना, वो जो इतिहासकार थे वो जो कुछ भी लिखा करते थे तो बेसिकली उसे क्या बोलते थे, उसे हम जो है वर्ष वृत्तांत लिखा, वर्ष वृत्तांत बोलते थे। वर्ष वृत्तांत का मतलब क्या होता है कि हर साल जो है ये लोग कुछ ना कुछ लिखते थे, हर साल जो है ये प्रतिवर्ष लिखे जाते थे, लेख होते थे, बेसिकली लिखे जाते थे, उसको क्या बोल दिया, उसको जो है वर्ष वृत्तांत बोल दिया, ठीक है। तो देखो समकालीन इतिहासकार द्वारा लिखित उस काल को क्या बोलते हैं हम, उस काल को हम बोल देते हैं वर्ष वृत्तांत, है ना। वर्ष वृत्तांत वो जो है बोलते हैं जो भी मतलब उस टाइम पर जो हमारे समकालीन जो इतिहासकार थे, बहुत पुराने समय के जो इतिहासकार थे, इनकी जो लिखित रचनाएँ हैं उनको हमने क्या बोल दिया, उनको जो हमने बोल दिया वर्ष वृत्तांत, ठीक है, क्योंकि ये जो है हर साल जो है लिखे जाते थे, ठीक है। चलिए, उत्कीर्ण अभिलेख जो है आमतौर पर जो है पत्थर की शिलाओं पर खोदे जाते हैं। अब अच्छा, ये उत्कीर्ण अभिलेख क्या है, जो पत्थरों की जो शिलाएँ होती हैं, बड़े बड़े पत्थर जो होते हैं उन पर लिखे जाते हैं, इसलिए वे जो है नष्ट नहीं होते, है ना, वो काफी टाइम तक जो है वैसे के वैसे ही रहते हैं। क्यों रहते हैं? क्योंकि जो है ये नष्ट नहीं होते कभी, है ना, वैसे के वैसे ही रहते हैं। ये अभिलेख जो है पर्याप्त मात्रा में लैटिनी या यूनानी भाषा में पाए गए हैं, है ना। तो यहाँ पर ये पता लगा सकते हो आप कि भैया उस टाइम पर जो यूनानी, मैं कह रहा हूं रोमन जो एम्पायर था, रोमन साम्राज्य जो था, यहां पर ज्यादातर किस भाषा का इस्तेमाल किया जाता था, तो ज्यादातर जो है यहां पर लैटिनी भाषा और यूनानी भाषा का जो है इस्तेमाल किया जाता था, ठीक है। हजारों की संख्या में जो है संविदा पत्र, लेख, सरकारी दस्तावेज, है ना, पेपायरस पत्र पर लिखे गए। अच्छा, पेपायरस क्या होता है भाई? पेपायरस मैंने आपको बताया था, पेपायरस का एक पौधा होता है, है ना। पेपायरस क्या होता है? पेपायरस का एक पौधा होता है, है ना। इससे क्या लिखा जाता है? इससे जो है लेख लिखा जाता है। इस इस पपायरस के पेड़ में क्या होता है, कुछ आप बोल सकते हो रस निकलता है, मतलब वो एक ऐसा वो रस होता है बेसिकली, उससे आप लिख सकते हो, लेख लिख सकते हो। तो बड़े बड़े जो दस्तावेज है, लेख है, सरकारी दस्तावेज जो है, वो पपायरस का जो पत्र होता था उससे जो है लिखे जाते थे। पपायरस का पौधा जो होता था उससे जो है लिखे जाते थे, ठीक है। तो याद रखना पपायरस क्या होता है, इसकी मदद से जो है लेख लिखे जाते थे, ठीक है। इसका एक पौधा हुआ करता था, इन्हें जो है पपायरस विज्ञानियों द्वारा जो है प्रकाशित किया जाता था, ठीक है। पपायरोलॉजिस्ट बेसिकली, है ना, ये नहीं, इनको, ये जो पपायरोलॉजिस्ट होते थे ये क्या करते थे, लेख लिखते थे, है ना। पपायरस का पौधा होता था, इसे लेख लिखते थे। इनको जो है क्या बोला जाता था, इन वैज्ञानिकों को जो है आप बोल सकते हो पपायरोलॉजिस्ट बोला जाता था। इनके द्वारा जो है ये लेख सारे जो है प्रकाशित किए जाते थे। समझ में आ गया? फटाफट से बोलो हाँ या ना, क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं भौतिक अवशेषों की। तो भौतिक अवशेषों में जो है अनेक प्रकार की वस्तुएँ सम्मिलित है। कौन कौन सी है भाई? भौतिक वस्तु मतलब भौतिक का मतलब क्या होता है? फिजिकल, जो आपको जमीन में खोदा आपने, आपको कोई भी ऐसी चीज मिल गई जो आपको आपको आंखों से देख सकते हो, छू सकते हो उसे, तो उसे भौतिक अवशेष बोलेंगे, है ना। इसमें जो है मुख्य रूप से जो है पुरातत्वविदों को जो है, पुरातत्वविदों कौन होते हैं? पुरातत्वविदों कौन होते हैं? जो आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं, है ना, जिनका काम क्या होता है, जिनमें जमीन की खुदाई करना, खुदाई करके जो भी चीजें निकले उसकी जो है स्टडी करना, उसको हम क्या बोल देते हैं, उसको हम जो है पुरातत्वविदों बोल देते हैं, ठीक है। खुदाई और क्षेत्र सर्वेक्षण आदि के माध्यम से जो है अपनी जो खोज का पता लगाते हैं, जैसे इमारतें मिली, स्मारक मिली, अन्य प्रकार की जो संरचनाएं मिली, मिट्टी के बर्तन मिले, सिक्के मिले, पच्चीकारी का सामान, ये सारी जो है बेसिकली ये जो जितने भी सामान मिले खुदाई के दौरान, खुदाई के दौरान जो भी सामान मिले, जो भी इमारतें वगैरह से जो पता चला चीजें, उनके हिसाब से जो है उन्होंने क्या किया भाई, उनकी स्टडी की। कौन स्टडी करता है, कौन का अध्ययन करता है, तो ये पुरातत्वविदों जो होते हैं इनका अध्ययन करते हैं और ये पता लगाते हैं कि क्या चीजें हुई होंगी उस टाइम पर।
ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं, अब हुआ क्या, देखो आगे क्या हुआ। ईसा मसीह के जन्म से जन्म से सात शताब्दी के पूर्वार्ध में 630 ईस्वी के दशक तक की जो है अवधि में अधिकांश यूरोप जो है उत्तरी अफ्रीका व मध्य मध्य पूर्व तक, तक के विशाल क्षेत्र पर जो है रोमन व ईरानी साम्राज्यों का शासन था। अब यहाँ पे सुनो बात, अब यहाँ पर दो शासन थे बेसिकली, एक तो ईरानी शासन था और दूसरा रोम शासन था। याद यहाँ पे याद रखना, देखो दो शासनों के दो दो बड़े बड़े शासन थे, एक था ईरानी शासन, एक था रोमन। अब यहाँ पर बोला जा रहा है कि ईसा मसीह के जन्म से, है ना, ईसा मसीह का जब जन्म हुआ उससे जो है आप बोल सकते हो 630 ईस्वी, मतलब ईसा मसीह के जन्म से छह सौ तीस सालों तक जो ये रोमन साम्राज्य था बिल्कुल बढ़िया बना रहा। कब तक भाई? जब तक जो है यहाँ पर आप बोल सकते हो जब तक इस्लाम का उदय नहीं हुआ, है ना। जब 630 ईसा पूर्व के बाद जो है इस्लाम का उदय होता है, उस टाइम पर जो है चीजें बिगड़ने लगती हैं। उस टाइम पर जो है चीजें आप देखोगे बिगड़ने लगेंगी और यहाँ पर देखा जाएगा, क्या देखा जाएगा भाई, कि इस्लाम का उदय होगा। तो तब तक जो यहाँ पर आप बोल सकते हो ये यूरोप की हम बात करें, अधिकांश यूरोप जो पार्ट है, उत्तरी अफ्रीका का जो हिस्सा है, और यहाँ पर जो आप बोल सकते हो एशिया वाला जो हिस्सा, एशिया मध्य पूर्व जो एशिया है उसकी हम बात कर ले, यहाँ पर जो है रोमन साम्राज्य व ईरानी साम्राज्य जो थे ये बिल्कुल बढ़िया बने रहे, बिल्कुल बढ़िया थे। कब तक भाई? जब तक जो है इस्लाम का उदय नहीं हुआ तब तक सारी जो चीजें हैं वो सही चल रही थी। कब की बात कर रहा हूं मैं? तो 630 ईस्वी की बात कर रहा हूं मैं। यहां तक जो चीजें बिल्कुल सही चल रही थी। अब क्या हुआ भाई, रोमन व ईरानी साम्राज्य जो आपस में एक दूसरे से के प्रतिद्वंदी थे। अब यहां पे मैंने बताया कि उस टाइम पर सिर्फ एक रोमन साम्राज्य नहीं था, इसको इसका एक प्रतिद्वंदी भी था, इसका एक कॉम्पिटिटर भी था भाई। ये दोनों आपस में बहुत लड़ते थे। एक तो था ईरानी साम्राज्य, ईरानी साम्राज्य था और एक था रोमन साम्राज्य। इन दोनों में जो है बहुत ज्यादा लड़ाइयां वगैरह हुआ करती थी। ठीक है, भूमध्य सागर को जो है उस समय रोमन साम्राज्य का जो है हृदय कहा जाता था। उस टाइम का उस टाइम का जो भूमध्य सागर जो था ना, है ना, मेडिटेरियन सी जैसे बोलते हैं, मेडिटेरियन सी, है ना, तो उस उसको क्या बोला जाता था, उसको जो है रोमन साम्राज्य का जो है हृदय बोला जाता था। वहां से सारी जो चीजें हैं, जो जो भी आप बोल सकते हो ये ट्रेड वगैरह जो होता है, व्यापार वगैरह होता है, वो उसी से हुआ करता था, है ना। जो भी युद्ध के लिए और भेजे जाते थे सैनिक, वहीं उसी रास्ते से जो है जाया करते थे भाई। जो अंग्रेज आए थे वो भी पहले जो ट्रेड करते थे अंग्रेज, जो व्यापार किया करते थे, मेडिटेरियन सी से ही जो है किया करते थे। तो ये आप बोल सकते हो जो भूमध्य सागर है, मेडिटेरियन जो सी है, उसको जो है रोमन साम्राज्य का जो है एक हृदय बोला जाया करता था। ठीक है ना। अब क्या हुआ देखो, रोमन साम्राज्य की जो सीमा उत्तर में दो नदियों, है ना, राइन व डैब्यूज से जो है निर्धारित थी। अब बाकी हम बात करें, देखो रोमन साम्राज्य की जो सीमा थी ना, उसकी दो नदियां थी, मतलब दो नदियों से जो है रोमन साम्राज्य की पहचान होती थी। एक तो थी राइन व डैब्यून, है ना, राइन व डैब्यू नाम की जो है नदियां थी, जबकि दक्षिणी सीमा सहारा रेगिस्तान तक फैली थी। तो इनकी दक्षिणी सीमा की हम बात करूं, देखो, है ना, उत्तर की मैं बात करूं, उत्तरी सीमा जो थी वो दो नदियों से लगती थी, और दक्षिणी की मैं बात करूं तो यहां पर जो है सहारा रेगिस्तान, सहारा रेगिस्तान तक जो है फैला हुआ था। ईरानी साम्राज्य में जो है कैस्पियन सागर जो है वो आता था, है ना। मैंने बोला कि दो सागर है, दो दो शक्तियां हैं, एक तो रोमन शक्ति और दूसरी ईरानी। तो पहली मैं बात करूं वो जो है दो नदियों तक, उत्तर में दो नदियों के तट पर फैली हुई थी और दक्षिण में जो है सारा रेगिस्तान तक। और वहीं मैं अगर ईरानी साम्राज्य की बात करूं तो ये कैस्पियन जो सागर है, है ना, कैस्पियन जो सागर है, दक्षिण से पूर्वी अरब तक का जो है समस्त इलाका, मतलब कैस्पियन सागर के दक्षिण से जो है पूर्वी अरब तक का जो भी सागर था, जो भी एरिया था वो किसके अंडर में आया करता था? वो ईरानी साम्राज्य के अंडर में आया करता था। और बाद में क्या होता है, बाद में इसी जगह पे आप देखोगे कि इस्लाम का जो है उदय होने लगता है। यहाँ पर बहुत सारी जो बहुत सारी ट्राइब्स वगैरह रहा करती थी। और हाँ, अगर मैं ईरानी साम्राज्य की बात करूं, इसमें कौन से कौन सी कौन सी शक्तियां ज्यादा थी इसमें, तो ये जो लोकल ट्राइब्स वगैरह होती हैं, है ना, जो ग्रुप्स वगैरह होते हैं, ट्राइब्स वगैरह होती हैं छोटी छोटी, ये जो ट्राइब्स थी वो ईरानी साम्राज्य में थी, है ना। यही क्या करा करते थे, मिलकर जो है रूल किया करते थे। बाद में देखा जाएगा कि यही जो होंगे ना, बाद में ये इस्लाम को कबूल लेंगे, ठीक है। तो ईरानी साम्राज्य में जो है कैस्पियन सागर के दक्षिण से पूर्व अरब तक जो है समस्त क्षेत्र एवं कभी-कभी जो अफगानिस्तान के कुछ भाग भी जो है सम्मिलित थे। किसकी बात करूं मैं? ईरानी साम्राज्य की बात करूं मैं। तो इतनी सारी जो चीजें थी यहां पर सम्मिलित थी, ठीक है ना। रोमन व ईरानी साम्राज्य ने जो है विश्व के उस अधिकांश भाग को बांट लिया था जिसे जो है चीन के लोग जो है ताचिन बोलते थे, है ना। अब मैं बात करूं रोमन व ईरानी साम्राज्य के की बात करूं मैं, तो इन्होंने उस अधिकांश भाग को जो बांट लिया था। किसकी किसकी बात हो रही है? चीन की बात हो रही है, जिसे हम तामिन, है ना, वृद्ध चीन का जो है पश्चिमी इलाका जो है चीन का, उधर जो है इन्होंने कब्जा कर लिया। रोम साम्राज्य का जो है आरंभिक काल था, है ना। रोम साम्राज्य को जो है दो चरणों में बांटा गया। अगर मैं रोम साम्राज्य के आरंभिक काल की बात करूं, रोम साम्राज्य के अगर मैं आरंभिक काल की बात करूं तो इसे जो है दो चरणों में बांटा गया है। कौन से हैं भाई? पूर्ववर्ती चरण तीसरी शताब्दी के मुख्य भाग तक की अवधि, और दूसरा दूसरा है दूसरा है परवर्ती। पहला है पूर्ववर्ती और दूसरा है, पहला है पूर्ववर्ती और दूसरा है परवर्ती चरण, है ना। तीसरी शताब्दी की बात की अवधि, मतलब यहां पर क्या है भाई, यहां पर जो है पहले की, मतलब तीसरे, जो तीसरी शताब्दी है, तीसरी शताब्दी जो है इससे पहले की जो कहानी है, है ना, पहले की जो कहानी है, यहां तक की जो कहानी है वो इसे क्या बोला जाता है? पूर्ववर्ती, पहले की कहानी। पूर्व मतलब पहले, मतलब तीसरी शताब्दी तक जो है यहां पर क्या सिस्टम चल रहा था रोम रोमन साम्राज्य में, उसकी कहानी है। और फिर अगर हम बात करें परवर्ती मतलब बाद की, परवर्ती मतलब बाद वाला, तो तीसरी शताब्दी के बाद की जो कहानी है, बाद की जो अवधि है, उसको क्या बोला जाता है? उसे जो है परवर्ती अवधि बोला जाता है। समझ में आया? तो हमने क्या किया भाई, हमने जो है रोमन साम्राज्य बहुत बड़ा साम्राज्य था, तो समय से समय के अनुसार जो है हमने दो भागों में बांट लिया। एक तो तीसरी शताब्दी से पहले का समय, तीसरी शताब्दी के पहले का समय और तीसरी शताब्दी के बाद का समय। तो हमने ये जो है दो भागों में जो है इसे बांट लिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले यहां पर पढ़ लेते हैं। तो रोमन साम्राज्य जो है सांस्कृतिक दृष्टि से जो है ईरान के मुकाबले अधिक विविधतापूर्ण था। तो मैंने आपको बताया, क्या बताया कि उस समय जो है सिर्फ रोमन साम्राज्य नहीं था, एक और बड़ा साम्राज्य था जिसमें क्या होती रहती थी, जिसमें हमेशा रोमन साम्राज्य की और ईरानी साम्राज्य की हमेशा लड़ाई होती रहती थी, प्रतिद्वंदी थे दोनों एक दूसरे के। कौन सा साम्राज्य था भाई ये? तो रोमन साम्राज्य और ईरानी साम्राज्य। अब भाई हम बात करें सांस्कृतिक दृष्टि से, तो मैंने आपको बताया था, याद करो कि भाई रोमन साम्राज्य में जो अनेक भाषाएं थी, अलग अलग कल्चर को लोग फॉलो किया करते थे और उसको जो है सेलिब्रेट भी किया करते थे। मतलब ऐसा नहीं था सब एक दूसरे की अनेक भाषाएं बोली जाती थी, अनेक भाषाएं बोली जाती थी, है ना। रोमन साम्राज्य में अनेकों भाषाएं बोली जाती थी, लेकिन भैया यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर एक दूसरे की जो विविधताएं हैं उसको हम क्या करते थे, उसकी हम जो है रेस्पेक्ट करते थे, उसकी इज्जत, उसको इज्जत देते थे हम, है ना। तो अगर हम सांस्कृतिक दृष्टि से बात करें, है ना, तो यहाँ पर रोमन साम्राज्य जो था वो ज्यादा क्या था, वो ज्यादा जो है धनी था। अगर हम किससे कंपेयर करें, अगर हम कंपेयर करें ईरान के साम्राज्य से, है ना, तो ईरान के साम्राज्य से हम बात करें तो सांस्कृतिक रूप से ज्यादा विविधताएं पाई जाती हैं रोमन के साम्राज्य में।
ठीक है, चलिए, रोमन साम्राज्य जो है ऐसे राज्य क्षेत्रों एवं संस्कृतियों का मिला जुला स्वरूप था जो मुख्य रूप से जो है सरकार की एक साझी प्रणाली के द्वारा परस्पर संबंध था। अब यहाँ पर हुआ क्या बेसिकली, यहाँ पर बताया गया कि रोमन साम्राज्य जो है ना बेसिकली यहाँ पर बहुत सारे राज्य थे, है ना। रोमन साम्राज्य बहुत बड़ा था उस टाइम पर, है ना। मैंने बताया ना पूरा पूरा यूरोप भाई, है ना, आधे से ज्यादा यूरोप, है ना, आधे से ज्यादा पूरा अफ्रीका, फिर थोड़ा सा हिस्सा हम ले लें एशिया का, तो यहाँ पर जो है पूरा रोमन साम्राज्य फैला हुआ था। तो ऑब्वियस सी बात है, बहुत ही एक तो मतलब ये तो बहुत ही ज्यादा ऑब्वियस बात है। क्या बात है भाई कि भैया यहाँ पर जो है विविधताएं बहुत होंगी। तो वही बोल रहा था, रोमन साम्राज्य ऐसे राज्य क्षेत्रों एवं संस्कृत को जो है मिला जुला स्वरूप था जो मुख्य रूप से सरकार की एक साझी प्रणाली के द्वारा परस्पर संबंधित था। मतलब वहां पर जो प्रणाली सरकार जो है वो भी उस चीज को जो है रेस्पेक्ट करती थी। ऐसा नहीं था मतलब जो भी वहां पर अलग अलग राज्य थे, अलग अलग नगर थे, जहां पर अलग अलग भाषाएं बोली जाती थी, अलग अलग जो है संस्कृति यहाँ पर लोग फॉलो किया करते थे। लेकिन यहाँ पर यह भी था कि भाई सरकार भी जो है उस चीज का विरोध नहीं करती थी। सरकार की जो है एक मतलब एक साझी प्रणाली थी, मतलब सब मिलजुल कर जो है रह रहे थे। यहाँ पर एक दूसरे की जो संस्कृत है वो एक दूसरे की संस्कृत को जो है इज्जत दिया करते थे, वहां पर रेस्पेक्ट आदर सम्मान दिया करते थे, है ना। रोमन साम्राज्य में जो है कई भाषाएं बोली जाती थी, लेकिन प्रशासनिक कार्यों के हेतु जो है लैटिनी भाषा एवं यूनानी भाषा का ही इस्तेमाल किया जाता। तो ये याद रखना, है ना। भाषा बहुत सारी थी, मैंने बताया ना विविधताएं बहुत ज्यादा हैं रोमन साम्राज्य में, लेकिन जो आधिकारिक भाषाओं की बात करें, जो कोर्ट कचहरी में जो है ज्यादातर जो लोग बोला करते थे वो लैटिनी भाषा और यूनानी भाषा को जो है इस्तेमाल किया करते थे रोमन साम्राज्य में, है ना। पूर्वी भाग के उच्च वर्ग यूनानी भाषा बोलते थे, वह लिखते थे, जबकि पश्चिमी भाग के लोग जो है लैटिनी भाषा का इस्तेमाल करते थे। अब यहां पर भी लोग बढ़ गए। जो रोमन साम्राज्य का पूर्वी भाग था, यहां पर जो उच्च वर्ग के लोग थे वो जो है यूनानी भाषा बोलते थे। हमारे भारत में भी तो यही होता था भाई। हमारे भारत की हम बात करें तो भाई भारत में जो उच्च वर्ग के जो लोग थे वो संस्कृत बोला करते थे, ब्राह्मण जो बोला करते थे अपने आप को वो संस्कृत भाषा बोला करते थे, हमारे भारत की हम बात करें, है ना। तो यहां पर भी जो पूर्वी भाग है इसके जो उच्च वर्ग के लोग हैं वो कौन सी भाषा बोल रहे हैं भाई, वो जो है यूनानी भाषा बोल रहे हैं, और जो पश्चिमी भाग में जो लोग रह रहे हैं वो लैटिनी भाषा का जो है इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं सम्राट ऑगस्ट तक, है ना, ऑगस्ट तक। अब यहां पे हम बात करें, देखो मैंने आपको बताया कि देखो हुआ क्या, हुआ यह कि रोमन साम्राज्य जो था ना वो तीसरी शताब्दी से बाद का और पहले का दोनों अलग था। रोमान रोमन साम्राज्य की हम बात करें तो अगर हम तीसरी शताब्दी से पहले की बात करें, उससे पहले क्या चल रहा था वहां पर, तो वहां पर एक अलग प्रणाली थी। जैसे आज के टाइम पर होता है ना कि आपके संसद में लोग बैठे हुए हैं और संसद में जो लोग बैठे हुए हैं उनका चुनाव किसने किया, तो आप ही ने किया है, वो आके जो है रूल कर रहे हैं। तो पहले कौन हुआ करते थे, पहले जो है राजा तो होता था, लेकिन राजा पे ना ज्यादा शक्ति नहीं होती थी। इनकी साम्राज्य की बात करें, रोमन साम्राज्य की, है ना, जैसे तीसरी शताब्दी से पहले की हम बात करें, जो चीजें चल रही थी कि रोम रोम में क्या है भाई, राजा है, और राजा क्या करेगा भाई, राजा जो है वही रूल कर रहा है, लेकिन वो राजा पे शक्ति जो है ना, राजा की जो शक्ति है वो किसके हाथ में है, तो राजा के अंडर में जो है उनका मंत्रिमंडल हुआ करता था, है ना। ये राजा जी हैं और ये इनका मंत्रिमंडल है, है ना, ये इनका कौन है, ये ये इनका मंत्रिमंडल है, है ना। और वो राजा जो काम कर रहा है वो किसके परामर्श से कर रहा है? तो वो जो मंत्रिमंडल है ना, जिसे हम क्या बोलते थे, जिसे हम सीनेट बोलते थे, सीनेट के नाम से, है ना, जिसे हम सीनेट के नाम से जानते थे। तो ये सीनेट जो होता है वो क्या करता था भाई, जितने भी निर्णय लिए जा रहे हैं उसमें जो है सीनेट का हस्तक्षेप हुआ करता था, है ना। सीनेट का ही यहाँ पर आज के टाइम पर अमेरिका में जाओगे तो अमेरिका में भी सीनेट होते हैं, ठीक है, सीनेट हुआ करते थे, हाँ। और यहाँ पर जो सीनेट जो है वो राजा को कंट्रोल किया करते थे। तो यहाँ पर आप बोल सकते हो किसी प्रकार की जो है कैसी व्यवस्था चल रही है, एक प्रकार की जो है यहाँ पर लोकतांत्रिक व्यवस्था, मतलब दिखावे की, मतलब यहाँ पर जो है राजा ऐसा नहीं है राजा के मन में जो भी आ रहा है वो कर रहा है। ये अलग अलग जगह पे जो उच्च वर्ग के लोग थे, जैसे ये जो सीनेट होते, होते थे बेसिकली, ये बड़े बड़े व्यापारी होते थे, है ना, बड़े बड़े जो होशियार लोग हैं जिनमें बहुत दिमाग है, है ना, जो कुलीन वर्ग से आते हैं, वो जो लोग होते थे वो सीनेट हुआ करते थे, है ना। बड़े बड़े जो उच्च धनी लोग हैं, है ना, बड़े बड़े जो कुलीन वर्ग के लोग हैं जिनका जो है अपने क्षेत्र में उनका बहुत अच्छा खासा जान पहचान है, ऐसे लोग जो है सीनेट की भूमिका निभाया करते थे। जैसे आज की हम बात करें जो मंत्रिमंडल वगैरह है, जैसे अमित शाह है ना, और एस जयशंकर प्रसाद है ना, स्मृति ईरानी, तो ये क्या है भाई, बड़े बड़े मंत्री हैं भाई, इनकी पहुंच बड़ी बड़ी है। तो ये क्या है भाई, ये भी इसी की तरह थे बेसिकली, है ना, ये बड़े ही पहुंच वाले लोग हुआ करते थे। तो जो भी निर्णय वगैरह लिए जाते थे तो इन सीनेट की मर्जी से ही लिए जाते थे, है ना। और राजा जो होता था वो बिना सीनेट की मर्जी से चल नहीं सकता था, मतलब पहले वो सीनेट से परामर्श लेगा, उसके बाद ही जो है कोई भी निर्णय ले पाएगा, ठीक है। I hope आपको इतना जो है क्लियर हो गया होगा। चलिए, तो देखो हम तभी तो हमने बांट दिया, तभी तो हमने बांट दिया, तभी तो हमने रोमन साम्राज्य को दो हिस्सों में बांट दिया। तीसरी शताब्दी से पहले क्या था और बाद में क्या था। तीसरी शताब्दी से पहले जो है, ईसा पूर्व से बता रहा हूं, ईसा पूर्व से पहले, है ना, तो ईसा पूर्व से पहले क्या था भाई, यहां पर जो है कौन रूल कर रहा था भाई, यहां पर जो सीनेट जो है, मेन ताकत किसके हाथ में थी, सीनेट के हाथ में थी। अब तीसरी शताब्दी के बाद क्या हुआ, तीसरी शताब्दी के बाद जो आए भैया सम्राट ऑगस्टस, है ना, सम्राट ऑगस्टस आए और इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है पूरी सत्ता जो है अपने हाथ में ले ली। मतलब इनके आने के बाद क्या हुआ, इनके आने के बाद जो है चीजें बदल गई। चीजें कैसे बदल गई, अब तक क्या था भैया, अब तक तो सीनेट जो थे वो निर्णय ले रहे हैं, अब कौन निर्णय लेगा, अब जो है ये ऑगस्ट तक जो है निर्णय लेंगे। अब सारा जो दामोदर आ गया किस पर आ गया, तो इस इंसान पर आ गया। इसने क्या किया भैया, इसने पूरी सत्ता जो है, मतलब ऐसे खराब लगा, मतलब ऐसा हुआ, ऐसे ऐसा लगता था कि भैया ये सीनेट जो है ये होते कौन है, है ना, मैं राजा हूं, मैं जो भी निर्णय लूंगा वो कैसे लूंगा, वो मैं इंडिपेंडेंटली लूंगा, मैं, मैं स्वतंत्रता पूर्वक लूंगा, मेरे को जो है कोई भी बताने वाला नहीं आएगा कि मैं क्या कर रहा हूं क्या नहीं कर रहा। तो इसने जितनी भी ताकत थी सीनेट की, हाँ, वो जो है अपने हाथ में ले ली, है ना। तभी हमने क्या किया, तभी हमने रोमन साम्राज्य को दो हिस्सों में बांट दिया। एक जब सीनेट का रूल हुआ करता था, एक जब यहां पर ऑगस्ट तक आ जाते हैं। ये कौन थे भैया, ये जो है यहां पर लड़के थे, किसके लड़के थे, तो जूलियस सीजर जो थे ना, उन्होंने इसको, इसको गोद लिया था, है ना। तो इसको गोद लिया था बेसिकली, इसके जो है गोद लिए हुए लड़के थे, बाद में जो है यही राजा बन जाता। तो जो जूलियस सीजर का नाम सुना होगा आपने, है ना, सीनेट नहीं मार दिया था उन्हें। जूलियस सीजर की मैं बात करूं तो सीनेट नहीं मारा था उन्हें, है ना। तो इसके कौन थे, उसके जो है ये पुत्र थे, पुत्र मतलब सगे पुत्र नहीं थे, गोद लिया था इन्हें, ठीक है। चलिए, तो देखो प्रथम रोमन सम्राट जो है ऑगस्टस ने 27 ईसा पूर्व में जो है जो अपना राज स्थापित किया उसे जो है प्रिंसिपेट कहा जाता है। मतलब इन्होंने जो स्थापित किया राज्य, उसको क्या कहा, उस राज स्थापित राज्य को क्या बोला जाता है, प्रिंसिपेट कहा जाता है। रोम एक गणतंत्र था, है ना, मैंने बताया, मतलब हमने दो हिस्सों में बांटा है, एक तब जब रोम एक गणतंत्र था और एक तब जब रोम पे जो है किसका अधिकार आ गया, रोम पे पूरी की तो पूरी तरह जो है राजतंत्र आ गया। तो तभी हमने दो हिस्सों में बांट लिया, एक जब गणतंत्र था रोम और एक जब एक जब क्या था, एक जब जो है यहाँ पर राजतंत्र आ गया। तो रोम एक गणतंत्र था। इस साम्राज्य में जो है गणतंत्र एक ऐसी शासन व्यवस्था थी जिसमें जो है वास्तविक सत्ता किसके हाथ में थी, सेनेट के हाथ में हुआ करती थी, है ना, सेनेट के हाथ में होती थी, मैंने आपको बता दिया। रोमन साम्राज्य में जो है सम्राट व सेनेट के पश्चात साम्राज्यिक शासन की जो है एक प्रमुख संस्था सेना होती थी। मतलब पहले कौन थे भाई, देखो जैसे होता है ना कि देखो एक राजा जी हैं, राजा किसके कंट्रोल में, सेनेट के कंट्रोल में है, और एक क्या हुआ करती थी भाई, सेना भी हुआ करती थी, सेना। और ये सेना सबसे बड़ी बात यह जो सेना हुआ करती थी ये इंडिपेंडेंट हुआ करती थी, मतलब इसके पास ताकत बहुत थी। मैंने बताया ना कि सबसे ज्यादा ताकत किसके पास होती है, तो सबसे ज्यादा ताकत सेना के पास होती है। तो सेना जो थी ना इसके पास ज्यादा ताकत हुआ करती थी, है ना। तो कभी-कभी ऐसा भी देखने को मिलता था कि सेना जो है हावी हो जाया करती थी, ठीक है। चलिए, रोम की सेना एक व्यवसायिक सेना थी जिसमें जो है प्रत्येक सैनिक को जो है वेतन दिया जाता था। हाँ, अब यहां पर होता क्या था भैया, ये जो इनकी सेना थी ना, बड़ी सेना, ये पूरी परमानेंट सेना थी इनकी, मतलब जो एक व्यवसायिक सेना, मतलब एक पूरे जो स्टैंडर्ड जो इनकी आर्मी जो होती है वो थी। पहले क्या हुआ करता था, पहले जो है आर्मी जो है राजा अपने पास रखते नहीं थे क्योंकि उन्हें सैलरी देनी पड़ेगी, वेतन देना पड़ेगा, अब इतना कौन रखेगा। जब युद्ध होता था तभी जो गांव में लोग खेती कर रहे हैं, गांव में जो भी कुछ काम कर रहे हैं, वही जो है सैनिक बन जाया करते थे। उसी टाइम पर भर्तियां होती थी जिस टाइम पर कोई युद्ध की जो है घोषणा होने वाली होती थी, है ना। लेकिन आज के टाइम पर ऐसा नहीं होता ना। आज के टाइम पर हम देखें तो ये हमारे देश की जो है अलग सेना है, ऐसा नहीं है कि कुछ काम कर रहा है तो कुछ उस काम में से वो सेना में लड़ने जाएगा। तो पहले ऐसे ही होता था, ज्यादातर राजा यही करते थे कि जब लड़ाई दंगे वगैरह होते थे तब जो है यहाँ पर भर्ती हुआ करती थी सैनिकों की, है ना। लेकिन रोम में ऐसा नहीं था। रोम में जो सेना थी वो क्या थी भाई, वो भैया परमानेंट थी वो, है ना, वो निश्चित काल के लिए थी, उनको जो है वेतन भी प्रॉपर दिया जाता था। तो ये यहां पर बहुत अच्छी चीज देखने को मिली। यह वेतन भोगी सेना का होना जो है निसंदेह रोमन साम्राज्य का जो है एक प्रमुख विशेषता थी। मतलब यहां पर पहले क्या था, पहले की हम बात करें तो कोई राजा वगैरह हुआ करते थे, उनकी जो है ज्यादा सेना नहीं हुआ करती थी, कुछ सैनिक हुआ करते थे, पांच हजार दस हजार। लेकिन जब युद्ध होता था तब जो है एक नए नए सैनिक को जो है भर्ती कर लिया करते थे पैसे दे दे के, परमानेंट सेना नहीं हुआ करती थी पहले। लेकिन रोम साम्राज्य में यह देखने को मिलता है कि यहां पर इनकी परमानेंट जो है सेना थी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, है ना। अब हुआ क्या भाई, सम्राट ऑगस्टन ने जो है सेनेट के महत्व को जो है बनाए रखा। सेनेट में जो है कुलीन व अभिजात वर्गों का जो है प्रतिनिधित्व था। अब यहां पर जो बात की जा रही है कि यहाँ इसने क्या किया, इसने ऐसा नहीं कि एकदम से जो है सेनेट को हटा दिया, एकदम से हटा देता तो यहां पर बवाल हो जाता, है ना, जनता जो है इसके खिलाफ हो जाती। तो इसने सेनेट, सेनेट, सेनेट जो थे ना, इसके महत्व को कम नहीं किया। सेनेट तो रहेंगे, ऐसा नहीं था पूरी तरह से सेनेट सिस्टम खत्म हो गया था, लेकिन इसने क्या किया, ताकत जो है अपने हाथ में ले ली धीरे धीरे। तो पहले इसने जो है को बनाए रखा, पहली बात तो इसने ऑगस्टन ने क्या किया, इसने सेनेट के महत्व को बनाए रखा। और सेनेट में जो लोग थे वो कौन थे भाई, तो कुलीन व अभिजात वर्ग के बड़े ही अमीर लोग थे इसमें। सम्राट ऑगस्टन का शासनकाल जो है शांति के लिए जो है याद किया जाता है, क्योंकि उनके शासनकाल में जो है शांति व आगमन जो है दशकों तक चले, चले आंतरिक संघर्ष व सदियों की सैनिक विजय के पश्चात हुआ था। रोमन साम्राज्य के जो है राजनीतिक इतिहास में जो है तीन प्रमुख खिलाड़ी हैं, सम्राट, अभिजात वर्ग और सेना, है ना। तो यहाँ पर तीन अभिजात वर्ग को बोला जाता है। यहाँ पर बोला जाता है कि ऑगस्टस जो था, अगस्तक जब राजा बना था तो इसने बहुत सारी क्या की थी, बहुत सारे यहाँ पर इसने जो है संघर्ष किया था, है ना। इनके बीच में ही इनके, मतलब मैंने बताया था कि इनके जो पिताजी थे, मतलब जो इनके वैसे मुंह बोले पिताजी जो थे, जस्टिन जो जूलियस सीजर जो थे, इन्हें जो है सीनेट को जो है, सीनेट वालों ने इन्हें मार दिया था। सीनेट के जो लोग थे इन्होंने मार दिया था, है ना? जस्ट जो इनके जूलियस सीजर जो थे, इनके जो पिताजी बोलते थे इन्हें। अब जब ये राजा बने, उस टाइम पर जो है इनके अंदर ही अंदर मतलब पूरे रोमन साम्राज्य में जो है एक संघर्ष का माहौल था कि कौन राजा बनेगा, कौन बनेगा। उसके बाद जब ये राजा बने तो इनका जो काल है वो बहुत ही शांति और बहुत ही अच्छा राज जो है बोला जाता है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर जो है रोमन साम्राज्य को भी जो है तीन हिस्सों में बांट लिया। एक सम्राट था, यानी कि जो राजा जो था, एक अभिजात वर्ग, जो कौन था भाई? अभिजात वर्ग कौन था? यही तो सेनेट हुआ करते थे, ये यही सेनेट हुआ करते थे। ठीक है, और तीसरी कौन होती थी? सेना, सेना होती थी तीसरी। ठीक है, तो तीन वर्ग थे यहाँ पर। अगर हम राजनीतिक वर्ग की बात करें, रोमन साम्राज्य में जो है अलग अलग सम्राटों की जो है सफलता इस बात पर निर्भर करती थी कि वे सेना सेना पर कितना नियंत्रण रख पाते हैं। हाँ, ये बात है। अब यहाँ पर होता यह था कि सेना जो है कभी कभी हावी हो जाया करती थी, और रोमन साम्राज्य में जो है जो अलग अलग सम्राट हुए हैं उनकी ताकत इस चीज पर डिपेंड करती थी कि वो सेना पर कितना कंट्रोल कर पाते हैं। और सेना उनके कंट्रोल में है तो सब कुछ ठीक है, कभी कभी ऐसा भी हुआ करता था सेना उनके खिलाफ हो जाया करती थी। हाँ बेटा, उसने अपने राज को बहुत हद तक जो है डेवलप किया था। ठीक है, रोमन साम्राज्य में जो है जब सेनाएँ विभाजित हो जाती थी तो जो है उसका परिणाम गृह युद्ध होता था। हाँ, यहाँ पे यह भी देखने को मिला, मैंने बोला ना आपको कि कभी-कभी क्या होता था, कब जब राजा जो है अपनी सेना पर अच्छे से नियंत्रण नहीं कर पाता था तो ऐसा भी देखने को मिला कि कई बार जो है इनकी सेना ही इनके यहाँ पे गृह युद्ध हो जाता था, मतलब आपस में ही ये लोग लड़ने लगते थे, सेना के बीच में ही युद्ध हो जाते थे, है ना। तो यहाँ पर यह बात पर निर्भर करता है कि भैया यहाँ पर रोमन साम्राज्य में सेना के पास ताकत बहुत ज्यादा थी, राजा और सेनेट के, मतलब सेनेट के जो लोग थे, सोचो सेनेट के जो लोग हैं उनकी ताकत राजा से ज्यादा है, लेकिन फिर भी जो सेनेट के लोग थे वो दबके रहते थे किससे? सेना से। तो यहाँ पर सेना को जो है बहुत ज्यादा महत्व दिया जाता था। और यहाँ पर कई बारी गृह युद्ध वाली स्थिति भी देखने को मिली है कि भैया क्या किया कि सेनेट जो है, सेनेट ये ये जो गृह मतलब ये जो सेना है इसमें लड़ाई हो गई है ना, मार मूर दिया, तो ये सब जो है बहुत ज्यादा देखने को मिलता था। तो यहाँ पर यह भी डिपेंड करता था कि भैया जो राजा है वो अपनी सेना पर जो है कितना जो है कंट्रोल कर पाता है, तो ये चीज भी निर्भर करती थी। ठीक है, अब क्या हुआ भैया, प्रथम रोमन सम्राट जो अगस्तक ने जो है सत्ताईस ईसा पूर्व में जो है अपना राज स्थापित किया, उसे जो है प्रिंटिस कहा जाता है। आज ये तो मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको, है ना, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया। हाँ, सम्राट त्रिजान का जो अभियान, अब यहाँ पे हुआ क्या, अब यहाँ पे थोड़े से आपको जो है चीजें जो है बदलती हुई दिखाई देंगी। यहाँ पे जो चीजें आपको जो बदलती हुई दिखाई देंगी, आ, अच्छा हाँ, तो यहाँ पे मैंने यहाँ तक आपको बता दिया है, ठीक है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं सम्राट त्रिजान का जो अभियान। अब यहाँ पे ये समझ लेना, एक चीज और समझ लेना, ये जो सेनेट वाला सिस्टम है खत्म किसने किया था, तो अगस्त तक ने ही ये जो है सीनेट वाला सिस्टम खत्म किया था, याद रखना। बाद में जो है ये खत्म कर देता है और खुद एक राजा बन जाता है, ताकतवर राजा बन जाता है। तो ये सेनेट सिस्टम जो है खत्म किसने किया था, तो यहाँ पर अगस्तस ने किया था, ठीक है। चलिए 113 से 117 ईसा ईसा पूर्व के मध्य जो है, ईसा के मध्य सम्राट त्रिजान ने जो है एक अभियान चलाया जिसके द्वारा जो है उसने फरात नदी के पार के क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया। अब यहाँ पर एक नया राजा बन जाता है, इन्हीं का राजा रोमन साम्राज्य का, है ना। क्या नाम था इसका? त्रजान नाम था इसका। और इसने एक अलग अभियान चलाए, है ना, इसने अलग अलग अभियान चलाए और इसने क्या किया, इसने जो है फरात नदी जो थी, है ना, फरात नदी जो थी उसके क्षेत्रों पर जो है अधिकार, उसके आसपास जो भी क्षेत्र थे उस पर जो है अधिकार जमा लिया। ये कहां पर थी भाई, तो ये बताना आप कमेंट सेक्शन में बताना, जो फरात नदी है ये आज किस देश में थी, उस टाइम पे किस देश में थी, मिस्र में थी, कहां पर थी, बताना आप जरूर, है ना। गूगल करो, चेक करो, बताओ ये फरात नदी जो है कहां पर थी। सम्राट त्रिजान ने जो क्या किया, सम्राट त्रिजान ने जो है अपने विश्व विजय के अभियान के तहत जो है भारत को भी जीतना चाहता था रोमन हाँ, अब सुनो यहाँ पर, ये त्रिजान जो था ना, ये भारत को भी जीतना चाहता था, इसकी भी वही आकांक्षाएं थी जो सिकंदर की थी। ये भी जो है पूरे भारत पर जो है कब्जा करना चाहता था और पूरी दुनिया पर कब्जा करना चाहता था। रोमन साम्राज्य का विस्तार कैसे हुआ देखो तो, है ना, तो रोमन साम्राज्य का विस्तार कैसे हुआ ये देख लेते हैं। तो रोमन साम्राज्य के जो है प्रत्यक्ष शासन का जो है क्रमिक रूप से पर्याप्त विस्तार हुआ। इसके लिए जो है अनेक आश्रित राज्यों को जो है रोम के प्रांतीय राज्य में जो है सम्मिलित कर दिया गया। मतलब क्या किया गया, पूरा जो है एक रोम राज्य बनाया गया, जो छोटे छोटे प्रांतीय राज्य थे उनको भी जो है यहाँ पर रोम साम्राज्य में जो है जोड़ लिया गया, है ना। दूसरी सदी में जो है रोम साम्राज्य अपने चरमो चरमोत्कर्ष पर था। इसका विस्तार जो है स्कॉटलैंड में स्कॉटलैंड से अर्मेनिया की सीमाओं तक एवं सहारा साहस से जो है फरात एवं कभी कभी इससे कभी कभी इससे भी आगे फैला हुआ है, मतलब बहुत आगे। यहां पर बोला जा रहा है बेसिकली कि जो रोमन साम्राज्य है ये कहां तक फैला, तो यहां पर बताया जा रहा है कि देखो ये पहले यहां पर देखो फरात बेसिकली अफ्रीका में है, है ना, फरात की हम बात करें ये अफ्रीका में है बेसिकली। हाँ ये हाँ सम्राट अगस्त का जो शासन है वो स्वर्णयुग का बोला जाता है। स्वर्णयुग मतलब एक बहुत ही अच्छा काल था ये, ठीक है। अब यहाँ पे बोला जाता है कि देखो दूसरी सदी में आते आते जो है रोमन साम्राज्य जो अपने चरम पे था, चरम में था, कहां चरम पे था भाई, तो इन्होंने स्कॉटलैंड, स्कॉटलैंड कहां पर है, तो स्कॉटलैंड, स्कॉटलैंड है भैया यहाँ पर यूरोप में, है ना। स्कॉटलैंड से अर्मेनिया तक फैला लिया इन्होंने। और अगर हम बात करें सीमाओं की, है ना, तो साहस से लेकर फरात जो नदी थी यहां तक जो है इनका पूरा एम्पायर फैला हुआ था। उन दिनों जो है शासन व्यवस्था को जो है चलाने के लिए जो है उसकी सहायता आज जैसी कोई सरकार नहीं थी। तो उस टाइम पर हम बात करें शासन व्यवस्था की, हम बात करें कोई सरकार प्रॉपर नहीं हुआ करती थी, राजा वगैरह हुआ करते थे और राजा वगैरह ही रूल किया करते थे, ऐसी कोई प्रॉपर जो है सरकार नहीं हुआ करती थी, ठीक है ना। अच्छा ये सब मैंने बता दिया आपको, तो ये आज के लिए जो है इतना ही रखते हैं। दूसरी और तीसरी शताब्दी के दौरान, हाँ यहां पर पढ़ लेते हैं, है ना। चलिए, दूसरी और तीसरी शताब्दी के दौरान जो है अधिकांश प्रशासन और सैनिक अधिकारी इन्हीं उच्च प्रांतीय वर्गों से होते थे। इस प्रकार जो है नया संभ्रांत वर्ग बन गया जो कि सेनेट के सदस्यों की तुलना में कई अधिक शक्तिशाली था, क्योंकि उसे जो है सम्राटों का समर्थन प्राप्त था। बेसिकली यहाँ पे क्या हुआ भाई, यहाँ पे दूसरी तीसरी शताब्दी की हम बात करें तो यहाँ पर अधिकांश जो प्रशासन जो था, है ना, और सैनिक अधिकारी जो थे ये ये उच्च प्रांतीय वर्गों में आते थे। मतलब मैंने बताया ना कि भैया रोमन की हम बात करें तो यहाँ पर जो सैनिक वगैरह थे, रोमन साम्राज्य की हम बात करें तो यहाँ पर जो सैनिक वगैरह थे इनके पास ज्यादा शक्ति थी। तो यहाँ पर हुआ क्या, दूसरी तीसरी शताब्दी का आते आते ये देखा गया कि भैया ये जो अधिकांश प्रशासन जो है और जो सैनिक अधिकारी जो हैं, इन ये क्या बन गए भाई, ये एक अलग वर्ग के रूप में निकले, प्रांतीय वर्ग, है ना। और इस प्रकार क्या हुआ, एक नया, है ना, संभ्रांत वर्ग जो है बन गया, जो कि जो है सेनेट के सदस्यों की तुलना में ज्यादा अधिक शक्तिशाली था।
इनके पास जो है सेनेट से ज़्यादा शक्ति थी, क्योंकि इन, इनके पास कंट्रोल किसका था? सेना का कंट्रोल था, प्लस इन, इन्हें जो है सम्राट से जो है समर्थन भी प्राप्त था, मतलब राजा से भी इन्हें समर्थन प्राप्त था। जैसे जैसे ये नया संभ्रांत वर्ग शक्तिशाली हुआ तो सम्राट गैलिनस ने जो है सेनेटरों को जो है सैनिक कमान से हटा दिया एवं नए वर्ग की स्थिति को जो है शक्तिशाली बना दिया। अब हुआ क्या भाई, एक जो सम्राट था, नया सम्राट था, इसका नाम था गैलिनस, है ना। गैलिनस ने क्या किया भाई, उसने जो है बिल्कुल ही ज्यादा, बिल्कुल ही क्या कर दिया उसने, उसने बिल्कुल ही जो है यहाँ पर जो कुलीन वर्ग है, कुलीन वर्ग मतलब जो सेनेट के लोग हैं उनकी शक्ति कम कर दी और उन, उनका जो कंट्रोल था मिलिट्री पर वो भी हटा दिया। और यहाँ पर जो ये वर्ग है, है ना, ये जो नया वर्ग उभरा था, जिसे हम क्या बोलते थे, संभ्रांत प्रांत वर्ग बोलते थे, इस वर्ग को जो है ज्यादा शक्ति प्रदान कर दी। ठीक है, तो देखो जैसे जैसे नया संभ्रांत वर्ग शक्तिशाली हुआ तो सम्राट गैलिनस ने सेनेटरों को जो है सैनिक कमान से हटा दिया एवं नए वर्ग की जो है स्थापना की। यहाँ पर रोम के जो है संदर्भ में नगर एक ऐसा केंद्र था जिसके अपने जो है दंडा, दंडायक मजिस्ट्रेट, नगर परिषद और अपना एक सुनिश्चित राज्य क्षेत्र था जिसमें जो है उनके अधिकार क्षेत्र में आने वाले कई गांव सम्मिलित थे। तो बेसिकली यहाँ पर हम बात करें, यहाँ पर एक पूरा सिस्टम हुआ करता था, है ना। यहाँ पर पूरा एक मजिस्ट्रेट हुआ था, मजिस्ट्रेट होता था। मजिस्ट्रेट मतलब जो क्या करेगा, जो किसी को किसी कोई अगर क्राइम कर देता है, गुनाह कर देता है, उसे सजा देगा। नगर पर, नगर परिषद हुआ करता था, सिटी काउंसिल, है ना। और यहाँ पर एक अपना एक सुनिश्चित राज्य क्षेत्र भी था इनके पास, जिसमें जो है उसके अधिकार क्षेत्र में आने वाले कई गांव जो है सम्मिलित थे। और ये पूरा जो बड़ा क्षेत्र हुआ करता था, इसमें कई सारे गांव, कस्बे, शहर भी आते थे। सार्वजनिक स्नान गृह रोम के शहरी जीवन की एक प्रमुख विशेषता थे। शहरी लोग जो है उच्च स्तर के जो है मनोरंजन के साधन भी उपलब्ध थे। तो यहाँ पे बेसिकली यहाँ पर बात हो रही है काइंड ऑफ, यहाँ पर जो स्नान गृह थे वो सार्वजनिक हुआ करते थे, पब्लिक बात जो टैंक होते हैं ना, जैसे बड़ी बड़ी टैंक वगैरह बना देते हैं, बड़े बड़े आप बोल सकते हो बड़े बड़े स्विमिंग पूल्स वगैरह बना देते हैं, सार्वजनिक थे, मतलब लोग जो है वहां पर नहाया करते थे और इनकी एक संस्कृत का हिस्सा हुआ करते थे। यार रोमन साम्राज्य की मैं बात करूं, ठीक है ना। और यहाँ पर इनके जो है मनोरंजन के अलग अलग जो है साधन भी हुआ करते थे। ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर किसकी, अब अगले आगे जो टॉपिक्स हैं उनकी हम बात करेंगे। तीसरी शताब्दी का संकट। अब यहाँ पर तीसरी शताब्दी की हम बात करूं, तीसरे तीसरी ईसा पूर्व की हम बात करें तो यहाँ पर कुछ संकट आता है। किस तरीके का संकट आता है, तो मैंने आपको बताया था पिछले क्लास में कि वैसे तो बहुत ज्यादा फलता फूलता था एक साम्राज्य जो होता है, उसके हर उसको जो ना हर चरण से जो है गुजरना पड़ता है। कभी कभी उसके राज्य में बहुत ज्यादा समृद्धि आ जाती है, कभी कभी जो है वहां पर कई सारे संकट भी आ जाते हैं, है ना। अब तीसरी शताब्दी की बात करें, यहाँ पर संकट की बात हो रही है, किस तरह की संकट की बात हो रही है यहाँ पर थोड़ी सी जो है हम चर्चा कर लेते हैं इस बात की। ठीक है, चलिए तो देखो इसमें क्या बोल रहा है यहाँ पे, तो प्रथम एवं द्वितीय शताब्दी शांति, समृद्धि एवं आर्थिक विस्तार का, का प्रतीक थी, जबकि तृतीय शताब्दी में जो है आंतरिक तनाव बढ़ जाता है। आंतरिक मतलब अंदर का। तो यहां पर बोला जा रहा है पहली शताब्दी की हम बात करें, हम द्वितीय शताब्दी की बात करें, यहां पर जो है लोगों में शांति देखी जाती है, समृद्धि देखी जाती है, आर्थिक विस्तार जो है यहां पर बहुत अच्छे से देखा जाता है। लेकिन यहां पर जब तीसरी शताब्दी आती है ना, तो यहां पर एक अंदर ही रोमन साम्राज्य के अंदर ही अंदर जो है तनाव बढ़ जाता है। ठीक है, अब यहां पर हुआ क्या, मैंने आपको बताया था, याद करो कि ईरान जो था, ईरान जो साम्राज्य था, ये इसका क्या था, प्रतिद्वंदी था। आपका कोई ना कोई प्रतिद्वंदी होता है, कॉम्पिटिटर होता है भाई। आप आपस में जैसे क्लास में भी क्या होता है, जैसे जो बच्चा फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, इन तीनों में आपस में ही कॉम्पिटिशन होता है। ठीक है, तो अगर इनकी हम बात करें तो इनका प्रतिद्वंदी कौन था, तो इनका जो एकमात्र प्रतिद्वंदी था वो था ईरान, है ना। तो ईरान की हम बात करें तो ईरान में जो है दो ईसा पूर्व है ना, ईसा में जो है एक नया आक्रमक वंश सशानी वंश के नाम से उभरकर सामने आया। तो ये एक ये बात करें हम 225 ईसा की, है ना, तो यहाँ पर होता क्या है, एक नया वंश आता है सामने, उसका नाम था शशानी वंश। शशानी वंश नाम था उसका, के नाम से जो उभरकर सामने आया, जिसका साम्राज्य जो है 15 वर्षों की अल्पावधि की में ही तीव्र गति से जो है फरात तक फैल गया। फरात क्या है भाई, उस टाइम का जो ईरान जो था, ईरान जो था उसे फरात बोलते थे उस टाइम पर। तो उसका जो पूरा साम्राज्य है वो बहुत ज्यादा तीव्र गति से फैला और कहां तक फैल गया, फरात तक। फरात मतलब जो आज का ईरान है, है ना, उसे फरात बोला जाता था, ठीक है। तो इतनी जगह जो है इसने 15 वर्षों में इसने काफी सारा जो है अपने साम्राज्य का जो है विस्तार कर लिया। फिर क्या हुआ, तीन भाषाओं में जो है खुदे एक प्रसिद्ध शिलालेख में ईरान के शासक शापूर प्रथम ने दावा किया था कि उसने रोमन सेना को पराजित कर एंटीओक, है ना, एंटीओक पर जो अधिकार कर लिया। एंटीओक जगह का नाम है, वहां पर जो है ये अधिकार कर लेता है, है ना। तो इनकी जो प्रमुख जगह थी एंटीओक, यहां पर जो है ये अधिकार कर लेता है। कौन, किसने दावा किया ये, तो ये शापूर प्रथम जो था। तो भाई जो भी शिलालेख मिलते हैं, जो भी चीजें लिखी हुई मिली है ईरान में, तो वहां से जो है कुछ सबूत मिले हैं। और यहां पर इनका जो राजा है जिसका नाम था शापूर प्रथम, उसने एक दावा किया है कि इसने क्या कर दिया, इसने जो है रोमन सेना को जो है हराकर पराजित कर कर उनको पराजित कर दिया है और एंटीओक नाम की जो जगह है, एंटीओक नाम का जो राज्य है, इन पर जो है कब्जा कर लिया है, ठीक है। ऐसा किसका मानना है, ऐसा शापूर प्रथम का जो है मानना है, ठीक है। फिर क्या हुआ, अब 233 से 280 ईसा में के, के मध्य में जो है जर्मन जनजातियों जैसे एलमाइन, फ्रैंक व गोथ आदि ने जो है राइन डेब्यू नदियों की सीमाओं की ओर बढ़ना प्रारंभ कर दिया। इस कारण जो है रोम की सेना डेब्यू से आगे से क्षेत्रों से पीछे हटने के लिए मजबूर हो गई। अब हुआ क्या भाई, 233 से 280 ईसा पूर्व में क्या देखा गया, यहाँ पर जो, यहाँ पर जो जर्मनी जनजातियां जो होती हैं, है ना, जैसे जर्मन में रहने वाली जो जनजातियां थी उसमें से एक थी जनजाति एलमनाइट और फ्रैंक नाम और गोथ, है ना, ये क्या थी, वो जनजातियां थी, इनके नाम है, याद रख लेना, ठीक है। तो एलमनाइट, फ्रैंक व गोथ, ये आदि जनजातियां जो थी क्या करती हैं, ये राइन व डेब्यू नदियों, जो राइन नदी थी और जो डैन्यूब नदी जो थी, इसकी सीमा को पार कर देती है। उसकी सीमा के उधर क्या था, रोमन साम्राज्य था, है ना। इनकी सीमा को जो है नदियों से पार करती हैं और यहाँ पर ये आगे बढ़ना जो है प्रारंभ कर देती हैं। फिर होता क्या है, यहाँ पर जो रोमन सेना जो होती है ये पीछे हटने से जो है मजबूर हो जाती है। पहले को किसका रास्ता यहाँ पर, यहाँ पर जो है रोम की जो सेना थी, है ना, डैन्यूब के आसपास ये थी, और जब उन्होंने आगे एक्सपेंड करना शुरू किया तो ये क्या करती है भाई, ये इन क्षेत्रों से जो है पीछे हटने पे मजबूर हो जाती है, क्योंकि ये जो जनजातियां थी ये काफी स्ट्रांग थी, है ना। तो जब स्ट्रांग थी तब होता क्या है, जब ये नदियां पार करती हैं, डैन्यूब नदी जो होती है, यहाँ पर कौन होते हैं, यहाँ पर बेसिकली रोम के सेना सेना होती है, यहाँ पर कंट्रोल होता है उनका, उन्हें जो है पीछे हटने पर जो है मजबूर होना पड़ता है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर आप बोल सकते हो कि तीसरी शताब्दी में काफी संकट है यहाँ पर देखने को मिलते हैं। रोम के निवासी इन जर्मन आक्रमणकारियों को जो है विदे, विदेशी बर्बर कहा करते थे। अब ये कौन थे भाई, ये जनजातियां थी, है ना, और ये जनजातियां जो थी ये काफी आप बोल सकते हो स्ट्रॉन्ग थी, बहुत पावरफुल थी। अब एक बात बताओ, रोम रोम जैसी एक बड़ी सी सेना को जो है पराजित कर दिया, पीछे हटने पर मजबूर कर दिया, तो ये मजबूती होंगी। तो इन्हें जो है विदेशी बर्बर कहा जाता था, बाहर के जो है आक्रमणकारी हैं।
जो क्या करते हैं भाई, जो अटैक करके जो लूटपाट करके ले जाते हैं। अब आपने जैसे सुना होगा भारत में भारत में हुंस का अटैक होते हैं, हुंस, है ना, जो सेंट्रल एशिया से जो हुंस जो आते थे, इनके अटैक्स बहुत हुए हैं। तो ये भी क्या थे, ये भी बाहर के ही आक्रमणकारी थे। तो ये जो ऐसे अटैक्स हैं वो रोमन साम्राज्य में जो है देखने को मिलते रहे, ठीक है। अब इसका मतलब ये नहीं था कि भाई रोमन साम्राज्य कमजोर पड़ गया, ऐसे मतलब बीच होता है ना कि एक बहुत ही लंबा साम्राज्य जो है वो चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, तो बीच में उतार चढ़ाव तो आते हैं। आपकी जैसे लाइफ में हम बात करें, ऐसा नहीं है ना कि आपकी लाइफ में हमेशा खुशियाँ बनी रहेंगी, भाई उतार चढ़ाव तो आते हैं ना, तो ये सारी जो चीजें हैं वो लाइफ का पार्ट होती हैं। तो ऐसे ही मैं रोमन साम्राज्य की बात करूं तो कभी-कभी ये जो रोमन साम्राज्य आप देखोगे बहुत ज्यादा समृद्ध मजबूत दिखाई देता है, कभी-कभी जो है ये कमजोर भी दिखाई देता है। तो I hope आपको इतनी जो चीजें हैं वो क्लियर हो गई होंगी। जल्दी से बता दो फटाफट, हाँ या ना, क्लियर हुई या नहीं हुई? चलिए तो आगे बढ़े। अच्छा इतनी बात कर ली, अब हम बात कर लेते हैं भैया रोमन साम्राज्य में लिंग, लिंग मतलब स्त्री पुरुष के बीच में जो भेद है या फिर जो स्त्री पुरुष की जो लाइफ है उसके बारे में बात करेंगे। साक्षरता, लोग कितने पढ़े लिखे हैं और उनके जो संस्कृति है, है ना, उसकी हम बात करेंगे। और वहां पे स्त्रियों की स्थिति की भी हम बात करेंगे कि भाई रोम की स्थिति कैसी है, वहां की संस्कृति कैसी है, वहां के लोग जो है उनमें पढ़े लिखे कितने हैं, और वहां पे जो लिंग है, लिंग, लिंग का मतलब क्या है यहाँ पर, लिंग का मतलब है यहाँ पे स्त्री पुरुष, है ना, स्त्री पुरुष के बीच का जो गैप है, कैसा रिलेशन है, उसकी हम बात करेंगे इस टॉपिक में, ठीक है। कुछ नहीं करना, बहुत ही सिंपल सा चैप्टर है, जैसे जैसे मैं पढ़ाता जाऊं वैसे वैसे आपको आगे पढ़ते जाना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे हम बात कर लेते हैं रोम में एकल परिवार का प्रचलन था। अच्छा पहले ये समझो कि एकल परिवार क्या होता है। जैसे आपने देखा होगा, आपने बहुत से लोगों को देख, बोलते हुए देखा होगा कि हमारी फैमिली ना अलग रहती है, जैसे भाई भाई अलग रहते हैं, भाई जैसे होते हैं ना किसी के चाचा जो है उनका अलग घर है, ताऊ का अलग घर है, होता है आपके इंडियन फैमिलीज में होता है। किसी किसी की ज्वाइंट फैमिली होती है। ज्वाइंट फैमिली का मतलब क्या होता है कि सब चाचा ताऊ सब जो है इकट्ठे रह रहे हैं। आपने देखा होगा एक ही घर में जो है सब लोग रहते हैं, ज्वाइंट फैमिली होती है, उन्हें प्यार भी बड़ा होता है, है ना। लेकिन ज्यादातर आपको जो फैमिली दिखेंगे आज के टाइम पर इंडिया में भी, वो कैसी दिखती है, एकल होती है। एकल मतलब जैसे भाई कहीं और रह रहा है, भाई और भाई का परिवार कहीं और रह रहा है, है ना, बड़ा भाई है उसका, उनका वो, उनका परिवार कहीं और रह रहा है, है ना, जो उनके माँ बाप है वो कहीं अलग घर में रह रहे हैं, ठीक है ना। मतलब तीज त्योहार पे तो साथ हो जाते हैं, साथ इकट्ठे सेलिब्रेट करते हैं, डिनर वगैरह साथ करते हैं, लेकिन रहते कहाँ हैं, रहते सब अलग अलग है। तो ऐसे हम क्या बोलते हैं, ऐसे ऐसे हम बोलते हैं एकल परिवार। एकल परिवार में होता क्या है कि भाई भाई साथ नहीं रहते बेसिकली, है ना। जैसे आप जब आप जैसे बड़े हो जाते हो, जैसे छोटे पे क्या होता है, छोटे पे सारे बहन भाई साथ रहते हैं, जब अठारह साल से ऊपर के हो जाते हो आप, तो क्या होता है यहाँ पर आप अपने अलग अलग जो है अपने घर लेके अठारह साल या बीस साल या जब भी आप सेट हो जाते हो, जॉब करने लगते हो, पैसे आने लगते हैं, आप अलग अलग सेट हो जाते हो, तो उसे हम क्या बोलते हैं, एकल परिवार। एकल परिवार का मतलब यही है कि आप अकेले रह रहे हो, है ना, आप पूरे परिवार के साथ नहीं रह रहे, आप अपनी अलग फैमिली बना के रह रहे हो, सिंपल है। तो यहाँ पर रोम में क्या था, रोम में जो है एकल परिवार का जो है प्रचलन था। यहाँ पर जो लोग हैं ज्वाइंट फैमिली में कम रहते थे, अलग अलग ज्यादा रहते थे। और आज के टाइम पर भी आप देखोगे यूरोप में तो एकल परिवार का ही यहाँ पर सिस्टम चलता है। ज्वाइंट फैमिली आपको यूरोप में इक्का दुक्का ही मिलेंगी, भारत में तो फिर भी मिल जाती है। वयस्क पुत्र अपने पिता के परिवार के साथ नहीं रहता। तो भाई यहाँ पे वही लिखा हुआ है कि जो वयस्क पुत्र है, मतलब जो पुत्र बड़ा हो गया है, वयस्क का मतलब यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, अठारह साल प्लस मान लो, पंद्रह साल प्लस मान लो, जो भी आपको मानना है मान सकते हो, इक्कीस साल के प्लस मान लो, तो वो जो है ना वो अपने पिता के परिवार के साथ नहीं रहेगा। पिता के परिवार मतलब पिता हो गए, है ना, पिता के प्लस पिता के और भी तो पुत्र होंगे, उनके साथ नहीं रहेगा, अपनी बहनों के साथ नहीं रहेगा, वो अलग ही जो है अपने परिवार बसाता था, ठीक है। रोमन साम्राज्य में जो है महिलाओं को संपत्ति के स्वामित्व एवं संचालन में जो है पर्याप्त कानूनी अधिकार थे। अब यहां पर अगर हम अधिकारों की बात करें तो ऐसा नहीं था कि भैया जो बीवी है उसकी, जो उसकी पत्नी है, है ना, जो महिलाएँ हैं उनका अधिकार मारा जाएगा। भाई वो उसका पूरा जो अधिकार होता था, किस, किसका अधिकार? महिला का पूरा का पूरा जो है अधिकार हुआ करता था अपनी संपत्ति पर, अपने पिता की संपत्ति पर जो है यहाँ पर यहाँ पर पूरा स्वामित्व हुआ करता था, पूरा संचालन हुआ करता था। और यह भी नहीं है कि भैया जो पत्नी है वो पुरुष के अंडर में रह के काम करेगी, जो अपना पति है उसके अंडर में रह के काम करेगी, है ना। वो अगर चाहे तो अपने पति से अलग भी हो सकती थी, डाइवोर्स भी ले सकती थी, है ना, तलाक भी ले सकती थी। तलाक का प्रोसीजर भी बहुत ज्यादा सिंपल था, ठीक है। चलिए तो और हाँ एक चीज और थी यहाँ पर कि यहाँ पर जो पुरुषों की शादी की एज थी, पुरुषों की, तो वो 20 से 30 साल थी। और वहीं अगर मैं महिलाओं की बात करूँ तो महिलाओं की शादी की एज थी वो 10 से 20 साल थी। मतलब यहाँ पर होता क्या था कि पुरुष और महिला के बीच में जो एज गैप है, जो भैया आयु है, उसका जो अंतर है वो बहुत ज्यादा होता था, है ना। तो यहाँ पर यह भी होता था कई बार कि सोच ना मिलती, मतलब जो होता है ना मैच खा जाते हैं, सोच जो होती है मैच खाती है, थिंकिंग मैच करती है, वाइब मैच करती है, है ना, जिसे हम इंग्लिश में नाम देते हैं कंपैटिबिलिटी, है ना। यानी कि होता यह था कि पुरुष और महिला के बीच में जो एज गैप होता था काफी, काफी ज्यादा होता था, आठ साल, दस साल, बारह साल। तो यहाँ पे कभी-कभी ये होता था कि उनकी सोच जो है वो मेल नहीं खाती थी और कई बार वो अलग भी हो जाया करते थे, है ना। और अलग होने का प्रोसीजर, तलाक लेने का प्रोसीजर जो था वो बहुत ही ज्यादा सिंपल था, ठीक है। चलिए, तत्कालीन रोमन साम्राज्य में जो है तलाक देना बहुत सरल था, मतलब है तलाक आप दे सकते हो। इसके लिए जो है पति अथवा पत्नी के द्वारा जो है केवल विवाह भंग करने की जो है सूचना देनी पड़ेगी। मतलब क्या देना आपको, सोसाइटी को, समाज को जो है क्या देना है कि अब हम जो है साथ नहीं रह रहे। आपको परिवार को बुला के बोलना है कि उनके परिवार के, लड़की के परिवार के साथ को बुला लो, लड़के के परिवार के साथ को बुला लो, बुला के बैठो और बोलो कि अब हम दोनों जो है साथ नहीं रहना चाहते। तो जैसे आजकल जो है ना, आजकल बहुत जल्दी हो जाता है, है ना डाइवोर्स। इंडिया की हम बात नहीं कर रहे, हम बाहर के देशों की बात कर रहे हैं। वहां पे जो है डाइवोर्स लेना बहुत ही ज्यादा आसान है, तो वहां पे डाइवोर्स जो है बहुत ही सस्ते में हो जाता है, ठीक है। वो अभी तो यह है कि मतलब जैसे पत्नी है, पति के पास बहुत पैसा है तो उसे एलिमनी बोलते हैं, एक एक अमाउंट मिलता है, एक कुछ पैसा मिलता है पत्नी को, कुछ नहीं बहुत ज्यादा मिलता है, ठीक है। तो ये सारा होता है, खर्चा उठाना पड़ता है पति को, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि पति कुछ ना करता हो तो पत्नी को उसका खर्चा उठाना पड़ता है। तो यहाँ पर क्या होता है, अभी सेट हो जाता है। तो ऐसे पहले था कि सिर्फ सूचना देनी पड़ती थी परिवार को, है ना, समाज में कि हम क्या कर रहे हैं, हम जो अपना विवाह भंग कर रहे हैं, ठीक है। तो बहुत सरल होता था तलाक लेना। चलिए, स्त्रियों पर जो है उनके पतियों का जो है नियंत्रण रहता था। अब यहाँ पर देखो कितनी भी कह लो, आज के टाइम पर भी यही होता है भाई, ज्यादातर तो यही देखने को मिलता है। शहरों की बात थोड़ी सी अलग है, अगर थोड़े से आप गाँव में जाओगे तो यहाँ पर होता यह है कि काइंड ऑफ एक मेल पैट्रियार्कल सोसाइटी जो है ना, पैट्रियार्कल सोसाइटी जो यानी कि एक मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है हमारी हमारी सोसाइटी में जो है, जो पुरुष जो है ये ज्यादा डोमिनेट रहते हैं स्त्रियों पर, है ना। तो पहले भी ऐसा देखा गया है कि जो स्त्री होती थी ना, उनका जो है उन पर जो है नियंत्रण होता था, किसका, उनके पतियों का, है ना। उनके जो हस्बैंड है वो नियंत्रण करते थे, उन्हें कंट्रोल करते थे, ठीक है। चलिए, काम चलाओ साक्षरता की। हाँ, अब हम बात कर लेते थोड़ी साक्षरता की। साक्षरता कैसी थी? साक्षरता मतलब लोग कितने जो है पढ़े लिखे थे, थोड़ा पॉइंट इसमें मिल गया, ठीक है, I am really sorry. तो साक्षरता का मतलब होता है लोग कितने पढ़े लिखे थे। तो लोग लोग की हम बात करें तो यहाँ पर थोड़ा सा बताइए काम चलाओ था, मतलब इतने ज्यादा लोग पढ़े लिखे नहीं थे। कुछ हमें आ, मिलती हैं चीजें, मिलती हैं, कुछ प्रूफ मिलते हैं, कुछ एविडेंसेस मिलते हैं, कुछ हमें अवशेष मिलते हैं, इससे पता चलता है कुछ ऐसे भी राज्य थे जहां पर जो है लोग काफी पढ़े लिखे थे, ठीक है ना। तो काम चलाओ साक्षरता की दरें रोमन साम्राज्य के विभिन्न भागों में बहुत अलग अलग थी। मतलब ऐसा कि जगह जगह खुदाई हुई है, है ना, जगह जगह अलग अलग साम्राज्य मिले हैं, तो यहाँ पर अलग अलग जगह पर जो है अलग अलग साक्षरता दर पाया गया है, है ना। रोम के एक रोम में एक नगर है, इसका नाम था पोम्पे। तो पोम्पे नगर की हम बात करें, यहाँ पर जो है नगर में जो काम चलाओ साक्षरता के व्यापक रूप से जो है विद्यमान होने की प्रमाण मिलते हैं। यहाँ पर जो है अच्छी खासी जो है यहाँ पर साक्षरता दर पाई जाती है। ठीक है, चलिए अब बात कर ले, देखो अभी हमने बात कर ली लिंग साक्षरता की, अब हम बात करेंगे संस्कृति की, है ना। इनका जो कल्चर था वो कैसा था भाई, हर जगह की जो संस्कृति होती है वो बहुत मायने करती है। जैसे हम भारत की बात करें तो भारत एक बहुत ही ज्यादा समृद्ध देश है संस्कृति के मामले में, है ना। हमारे भारत देश में अलग अलग जगह पर जो है अलग अलग लोग होते हैं, अलग अलग कल्चर होता है, अलग अलग संस्कृति होती है। तो यहाँ पर हम रोमन साम्राज्य की हम बात करें तो रोमन साम्राज्य भी धनी देश था अगर हम बात करें संस्कृति के रूप में, है ना। संस्कृति जो है यहाँ पर बहुत ही ज्यादा यहाँ पर विविधताएं पाई जाती थी और लोग जो है मिलजुल कर रहा करते थे। तो थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो रोमन साम्राज्य में जो है सांस्कृतिक विविधताएं जो है कई रूपों एवं स्तरों पर दिखाई देती थी, है ना। विविधताओं का मतलब क्या होता है? विविधता का मतलब होता है कि हम सब अपने आप में अलग है, है ना। आप कहीं अलग जाते हो, जैसे हमारे देश में अलग अलग धर्म के लोग हैं, अलग अलग जाति के लोग हैं, अलग अलग पहनावे, खान पान, सब कुछ अलग है हमारे देश में। तो हमारे देश को जो है डाइवर्स नेशन बनाता है, एक विविधताओं वाला देश जो है बनाता है। तो अगर रोमन साम्राज्य की हम बात करें तो यह भी सांस्कृतिक रूप से जो है काफी विविध और काफी संपन्न देश, काफी संपन्न एक राज्य माना जाता था रोमन साम्राज्य। ठीक है, जल्दी से बताओ क्लियर है या नहीं है? हाँ या ना? फटाफट से बोलो हाँ या ना, क्लियर है या नहीं है? पक्की बात है, पक्की बात है। चलिए तो ध्यान से सुनते रहना, बस कुछ नहीं करना, ध्यान से सुनना है आपको, ठीक है। चलिए, तो रोमन साम्राज्य में जो है सांस्कृतिक विविधताएं कई रूपों में एवं स्तरों पर दिखाई देती थी, जैसे कि धार्मिक संप्रदायों, स्थानीय देवी देवताओं, बोलचाल की भाषा, भोजन, सामाजिक संगठन की विविधता एवं वेशभूषा की विविधता। तो देखो अगर मैं विविधताओं की बात करूं तो विविधताएं किस किस में होती हैं? या तो देखो लोगों की जाति अलग होगी, जैसे हिंदुओं में जातियां होती हैं तो यहाँ पे विविधता हो जाएगी, लोगों की कास्ट अलग होगी, है ना, लोगों का धर्म जो है वो अलग होगा, तो इसमें विविधता होगी। कोई कोई हिंदू है, कोई मुस्लिम है, कोई सिख है, कोई ईसाई है, ठीक है, और उनकी जो देवी देवता है वो अलग होंगे, तो ये भी विविधता हो गई। कोई भैया मूर्तियों की पूजा करता है, कोई मूर्तियों की पूजा नहीं करता, ठीक है, ये हो गई, है ना। बोलचाल की भाषा, अगर भारत की बात करें तो यहाँ पर तो भैया तुम 30-40 किलोमीटर आगे निकल जाओ तो लोगों के बोलने का तरीका भी चेंज हो जाता है। हमारे देश में जो है करीबन 1600 से ज्यादा भाषाएं हैं, है ना, तो बोलचाल की भाषाएं अलग हैं हमारे देश में, ठीक है। चलिए तो ये हो गई, इसमें विविधता। भोजन भाई, है ना, अगर आप जाओगे साउथ में, नीचे दक्षिण भारत में जाओगे तो यहाँ पर आपको अलग भोजन मिल जाएगा, उत्तर भारत में जाओगे अलग भोजन मिल जाएगा, नॉर्थ ईस्ट में जाओगे यानी कि भाई उत्तरी पूर्व में जाओगे तो अलग भोजन मिलेगा। तो यहाँ पर भोजन की बात करें तो इसमें भी बहुत ज्यादा विविधताएं होती हैं, है ना। तो ये सारी जो चीजें, वेशभूषा हो गया, नहीं पहनने का तरीका, अगर आप साउथ में जाओगे तो लुंगी वगैरह पहनते हैं, लुंगी डांस वो एक गाना आया था ना, तो साउथ में जाओगे तो अलग पहनावा है, नॉर्थ में जाओगे बिल्कुल कश्मीर कश्मीर वगैरह हिमाचल में जाओगे तो यहाँ पे लोग अलग पहनावा पहनते हैं। तो यहाँ पर सीन क्या है बेसिकली, यहाँ पर दिखाया जा रहा है कि यहाँ पर जो विविधताएं थी सांस्कृतिक रूप में तो वो हर हर तरह की थी, मतलब धार्मिक रूप से मान लो, स्थान देवी देवताओं की मान लो पूजा जो करते हैं, है ना, यानी बोलचाल की भाषा, भोजन, इन सब में जो है संपन्न रूप से जो है यहाँ पर विविधताएं पाई जाती हैं रोमन साम्राज्य में, है ना।
ठीक है, अरामाइक निकटवर्ती पूर्व कम से कम फरात के पश्चिम, अच्छा ये नगर का नाम है बेसिकली, फरात के पश्चिम में है ये, का प्रमुख भाषा समूह था, मतलब अरामाइक निकटवर्ती पूर्व का प्रमुख भाषा समूह था। मिस्र में जो है कॉप्टिक, उत्तरी अफ्रीका में जो है प्यूनिक, ये बेसिकली है क्या, ये भाषाओं के नाम है, याद रखना ये भाषाओं के नाम है जो अलग अलग जगह बोली जाती थी, है ना। जैसे अरामाइक हो गया, है ना, कॉप्टिक हो गया, उत्तरी अफ्रीका में प्यूनिक हो गया, तथा बर्बर और स्पेन, बर्बो एवं और स्पेन तथा उत्तर पश्चिम में जो है कैल्टिक भाषा बोली जाती है। तो ये सारी जो है भाषाएं हैं बेसिकली, है ना, स्पेनिश भाषा, बर्मन भाषा, ये सारी जो है स्पेनिश भाषा है। परंतु जो है इसमें बहुत सी भाषाएं संस्कृतियां पूर्णतः मौखिक थी, क्योंकि तब तक जो है उनके लिए एक लिपि का आविष्कार नहीं हुआ था। अच्छा, अब यहां पर समझने की कोशिश करो, ये लिखी नहीं जाती थी भाषाएं, ये सिर्फ बोली जाती थी। और उस टाइम तक जो है कई सारी भाषाएं ऐसी थी उनमें जो लिपि का आविष्कार नहीं होता, मतलब हम बोल तो सकते हैं मौखिक रूप से, बोल तो सकते हैं, बोल के हम जो है एक्सप्रेस कर सकते हैं, लेकिन वो जो है वो लिखते नहीं थे, उनकी कोई लिपि नहीं बनी हुई थी। तो बहुत सारी ऐसी भाषाएं थी, मतलब बहुत सारी भाषाएं थी, उन्हें मौखिक रूप से जो है बोला जाता था, लेकिन उनकी कोई लिपि नहीं बनी थी, यानी कि पूर्ण रूप से जो है वो विकसित नहीं हुई थी। और एक भाषा पूर्ण रूप से तभी विकसित होती है जब उसकी पूरी लिपि बन जाती है, है ना। चलिए, तो इतना जो है आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अर्मेनियाई भाषा का जो है पांचवीं शताब्दी में जो है लेखन कार्य शुरू हुआ था। तीसरी शताब्दी के मध्य के तक जो है बाइबल का कॉप्टिक भाषा में अनुवाद हो गया। अब भाई आपको पता होगा कि बीच में क्या होता है, बीच में जो है ईसाई धर्म का जो उदय होता है, और कई सारे आप देखोगे रोमन जो राजा आएंगे वो क्या करेंगे, वो जो है ईसाई धर्म को अपनाएंगे। और यहाँ पर देखा जाएगा कि जो बाइबल होगी उसको जो है किस भाषा में लिखा जाएगा, कॉप्टिक भाषा में जो है लिखा जाएगा। तो उस टाइम तक जो है पांचवी शताब्दी की हम बात करें तो अर्मेनियाई भाषा जो है थी इसका लेखन शुरू हो गया था, और यहाँ पर कॉप्टिक भाषा का अनुवाद किया गया था बाइबल का, ठीक है। चलिए आर्थिक विस्तार की बात कर लेते हैं। आर्थिक रूप से जो है कितना विस्तार था, ठीक है, आर्थिक रूप से जो है यहां पर कितना विस्तार जो है दिखाई देता है आर्थिक रूप से। आर्थिक का मतलब क्या होता है, पैसा। हमेशा जब भी आर्थिक शब्द आ जाए इसका मतलब होगा पैसा, ठीक है। चलिए तो यहां पर बात कर लेते हैं। तो देखो विभिन्न साक्ष्यों में यह जानकारी मिलती है कि रोमन साम्राज्य में जो है बंदरगाह, खाने खदाने, है ना, ईंट भट्टे एवं जैतून के तेल के कारखाने पर्याप्त मात्रा में मिलते हैं। इससे जो है वहां आर्थिक ढांचा जो है मजबूत स्थिति में था। तो भैया यहाँ पर ऐसा कुछ जो हमें जो साक्ष्य मिले हैं, जो हमें प्रूफ मिले हैं, एविडेंसेस मिले हैं, उससे पता चलता है कि जो रोमन साम्राज्य था ना, जो रोमन पूरा एम्पायर था, वो काफी क्या था, काफी जो है यहाँ पर आप बोल सकते हो संपन्न था काफी, है ना, आर्थिक रूप से। क्योंकि यहाँ पर आपको देखने को मिलता है बंदरगाह देखने को मिलता है। बंदरगाह क्या होते हैं आपको पता है ना, कि जहां पर जो है जहाज वगैरह ठहर ठहरते हैं और जहां से जो है दूसरे देश में अपने सामान को ले जाते हैं। तो बड़े सारे बंदरगाह मिलते हैं, ईंट भट्टे वगैरह मिलते हैं, जैतून का तेल कई सारे कारखानों में ऐसे हमें प्रूफ मिले हैं कि जैतून का तेल भी मिला करता था। जैतून बेसिकली एक पौधा होता है, उससे तेल निकलता है, ठीक है। इससे जो है वहां क्या ऐसा प्रतीत होता है कि वहां का जो आर्थिक ढांचा होगा वो काफी मजबूत होगा। रोमन साम्राज्य में जो है गेहूं, अंगूर, अंगूरी शराब, तो आपने देखा होगा ना अंगूर से क्या बनती है, वाइन बनती है, शराब बनती है, है ना। एवं जैतून का तेल मुख्य व्यापक वस्तुएँ थी जिनका जो है बहुयात में जो है उपयोग एवं व्यापार होता था। मतलब बहुत बहुयात मतलब एकदम आप बोल सकते हो एकदम थोक में व्यापार हुआ करता था, बहुत ज्यादा मात्रा में जो है इनका व्यापार देखने को मिलता है। इस साम्राज्य में जो है शराब, जैतून का तेल जैसे तरल पदार्थों का जो है परिवहन मटकों या कंटेनरों द्वारा किया जाता था। अब भाई देखो, अब जब जो तरल पदार्थ है, जो लिक्विड है, तरल पदार्थ जो है, अब उनका उन्हें रखने के लिए कुछ ना कुछ तो चाहिए ना, तो बड़े बड़े कंटेनर हुआ करते थे और बड़े बड़े आप बोल सकते हो मटके हुआ करते थे, उनमें जो है ये शराब, जैतून वगैरह रखी जाती थी। आपने देखा होगा, है ना, बड़े बड़े मटके होते हैं, बड़े बड़े, उनमें क्या होता है, बड़े बड़े बहुत बड़े, आपने देखा होगा मूवीज वगैरह में, है ना, उन मटकों में जो है भर के रखी जाती थी, बड़े बड़े कंटेनर होते थे, ठीक है। और जिन्हें बोला क्या जाता था, जिन्हें जो है एम्फोरा बोला जाता था। क्या बोला जाता था? एम्फोरा बोला जाता था, ठीक है। रोम के जो है मोटी <clears throat> टेक्सटिडियो नामक स्थान पर ऐसे लगभग पांच करोड़ मटके मिले। मतलब अब आपके मन में आएगा सर आपको कैसे पता चला, हमें कैसे पता चला, बुक वालों को कैसे पता चला, जो history लिखते हैं उन्हें कैसे पता चला? तो यहां पर जो है सबूत मिलते हैं। तो एक जगह है रोम में, है ना, यहाँ क्या नाम, इसका नाम है टैक्टेटियो, है ना, टैक्टेकियो नाम है इसका। तो इस जगह पर जो है करीबन पांच करोड़ पांच करोड़ मटके मिलते हैं कि अवशेष जो है, मतलब जमीन की जब खुदाई हुई तो यहां पर जो है बहुत सारे अवशेष देखने को मिलते हैं, ठीक है। चलिए, स्पेन में जो है जैतून का तेल निकालने का जो है उद्योग 440 160 ईसा पूर्व के ईसा ईसा के वर्षों में जो है अपने चरमोत्कर्ष पर था। चरमोत्कर्ष मतलब बिल्कुल पीक पे था। कब की बात हो रही है भैया? ये बात हो रही है 140 से 160 ईसा की, ठीक है। और जिसे जो है ड्रेसल बीस नामक कंटेनरों में रखा जाता था। तो इनका नाम तक बड़े बड़े कंटेनर होते थे, इनका नाम था ड्रेसल बीस। इन कंटेनरों में जो है रखा जाता था। रोमन साम्राज्य के अंतर्गत जो है ऐसे बहुत सारे क्षेत्र आते थे जो अपनी असाधारण उर्वरकता के कारण बहुत प्रसिद्ध थे। उर्वरकता क्या होती है भाई? जो जमीन होती है उसकी जो फर्टिलिटी होती है वो कितनी उपजाऊ है उसे हम उर्वरकता बोलते हैं। तो यहाँ पर कई सारे ऐसे क्षेत्र भी थे जिनकी मिट्टी की जो उर्वरकता थी वो काफी अच्छी थी, है ना। भूमध्य सागर के समीपवर्ती क्षेत्रों में, मतलब भूमध्य सागर जो है उसके आसपास के जो एरिया थे वहां पर जो है जल शक्ति का जो है विभिन्न प्रकार से उपयोग किया जाता था। इस काल में जो है जल शक्ति से जो है कई उद्योग संचालित होते थे। जल शक्ति मतलब जल के थ्रू जो है व्यापार हो रहा है ना, जब भाई जल होता है उसके थ्रू जो है व्यापार हो रहा है, जल शक्ति का जो है उपयोग हो रहा है उसके थ्रू व्यापार हो रहा है, तो यहां पर वो संचालित किया जाता था। जल शक्ति से ही जो है स्पेन की स्वर्ण व चांदी की खानों में खनन कार्य किया जाता था। तो भाई इस इससे ही जो है यहाँ पर जो भी खनन वगैरह काम हो रहा है वो किया जाता था। रोम काल में जो है सुसंगठित बैंकिंग व्यवस्था एवं धन का व्यापक रूप भी व्यापक रूप से जो उपयोग किया जाता था। अब आपको पता होगा कि बहुत सारे ऐसे भी सबूत मिले हैं कि जो रोमन साम्राज्य है ये हमसे भी व्यापार किया करता था, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है बेसिकली, यहाँ पर जो है सुसंगठित मतलब एक अच्छे तरीके से यहाँ पर बैंकिंग व्यवस्था भी जारी थी। मतलब बैंकिंग व्यवस्था मतलब लोग जो थे वो पैसे वैसे जमा करते थे, उन्हें जो है पैसा मिलता भी था, तो प्रॉपर जो है यहाँ पर बैंकिंग सेवा भी देखने को यहाँ पर मिल जाती है। तो I hope आपको इतनी जो चीजें हैं वो बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गई होंगी। क्लियर हुआ? और हाँ, देखते देखते लाइक वाइक करते रहना, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं श्रमिकों पर नियंत्रण। अब भाई जो श्रमिक थे, श्रमिक मतलब जो मजदूर हैं, इन पर नियंत्रण रखा जाता था कैसे, ठीक है। तो रोमन साम्राज्य में जो है दास प्रथा चलती थी भाई। दास प्रथा क्या होता है, दास क्या होता है भाई, गुलाम होते हैं। और पहले इनकी खरीद बिक्री भी हुआ करती थी और लीगल थी वो, मतलब आप अपने दास खरीदोगे वो आपके यहाँ पर आकर नौकर की तरह काम करेंगे, है ना। वो दास होते हैं, आप उन्हें खरीद लोगे। और उनका एक मालिक होता था, वो बहुत सारे दास लाया करता था। जैसे होता है ना भेड़ बकरियां लेते हो आप, जैसे जानवर लेने जाते हो, वैसे ही जो है इंसानों को भी उस टाइम पर जानवरों की तरह जो है ट्रीट किया जाता था, दास हुआ करते थे। और इन दासों का काम क्या था भैया, इनके, इनको अपने मालिकों के अंडर में रह के काम करना पड़ता था, है ना। तो रोमन साम्राज्य में जो है दासों की बहुत, दास प्रथा की जो है काफी अच्छा खासा प्रचलन था, दासों की संख्या बहुत अधिक थी। यहाँ दासता एक स्थान के रूप में जो है स्थापित हो गई थी, एक संस्था के रूप में, मतलब स्थानीय सॉरी संस्था के रूप में, एक इंस्टीट्यूशन के रूप में स्थापित हो गई थी, मतलब वहां पे चलन था ये। रोम की अर्थव्यवस्था में जो है श्रम से संबंधित अधिकांश कार्य दासों के द्वारा ही किया जाता था। मतलब जो भी, जैसे आपने दास खरीद लो, उनसे जो आप काम करवाओगे, श्रम वाला काम करवाओगे, तो एक बार ही पैसा देना पड़ेगा आपको और वो आपके अंडर में ही रह के काम करेंगे। जो उच्च वर्ग के लोग थे वो भाई क्या करते थे, वो बहुत ही ज्यादा क्रूरतापूर्वक जो है व्यवहार करते थे, बहुत ज्यादा बेकार व्यवहार किया करते थे, इन्हें जो है मारा करते थे, पीटा करते थे, इन्हें खाने को कुछ नहीं देते थे, प्लस इनसे काम भी करवाया करते थे। लेकिन जो मध्यम वर्ग के लोग थे, साधारण लोग थे, इनके यहाँ पर जो है दासों को अच्छे से जो है सहानुभूति वगैरह मिल जाती थी। यहाँ पर ऐसा होता है ना कि हर एक इंसान एक जैसा नहीं होता, कुछ अच्छे होते हैं, कुछ बेकार होते हैं। तो ऐसा नहीं था कि दासों की हालत हर जगह खराब थी, मतलब कुछ जो ऐसे भी लोग थे जो अच्छे से दासों को रखे, रखा करते थे, ठीक है ना। चलिए अब ये बात कर लेते हैं, प्रथम शताब्दी में जो है शांति स्थापित हो जाने के कारण जो है दासों की आपूर्ति में कमी आने लगी। तो ऐसी स्थिति में जो है दास श्रम का प्रयोग करने वाले लोगों को जो है दास प्रजनन अथवा वेतन भोगी श्रमिकों जैसे विकल्प तलाश करने पड़े। अब हुआ क्या भाई, अब होता क्या है, प्रथम शताब्दी की बात करें तो यहाँ पर जो है शांति स्थापित हो जाती है, और शांति स्थापित हो जाती है, उस होता क्या भाई, दास आते कहाँ बताओ आपको कभी आपने मतलब सोचने की कोशिश की दास कहाँ से आते होंगे? तो जैसे युद्ध वगैरह हुआ, तो जब आपका युद्ध हुआ तो जब आप उस राज्य में जाओगे तो उस राज्य के जो भी लोग वगैरह हैं उन्हें पकड़ के जो है दासवास बना लोगे, है ना। अब हुआ क्या भाई, प्रथम शताब्दी में शांति स्थापित हो गई। अब इसके बाद क्या हुआ भाई, इसके बाद जो है दासों की आप बोल सकते हो आपूर्ति नहीं हो पाई, कमी पड़ गई दासों की। तो इस चक्कर में क्या हुआ, जो लोग थे वो वेतन वगैरह देके जो है श्रमिक रखा करते थे, उन्हें महीने में वेतन देंगे और रखेंगे। रोम के कृषि विषयक लेखकों ने जो है श्रम प्रबंधक पर जो है बहुत अधिक ध्यान दिया। इन लेखकों में जो है दक्षिणी स्पेन से पहली सदी में आया कोलुमेला प्रमुख था, है ना। तो रोमन साम्राज्य के कुछ औद्योगिक प्रतिष्ठानों में श्रमिकों से संबंधित कठोर नियंत्रण रखा लगा लगा रखे हैं, लगा रखे थे। श्रमिकों को दागा जाता था ताकि यदि वे भागने का प्रयत्न करें तो उन्हें पहचान लिया जाए। मतलब दागा मतलब उन पर ठप्पा लगा दिया जाता था। आपने देखा होगा कई सारी मूवीज पे कि जो इनके जो श्रमिक होते थे ना, इन पे काफी कठोर नियम कानून लागू किए जाते थे, है ना। बिल्कुल उन पर ठप्पा लगा दिया जाता था, इनके अगर वो भाग जाएं तो उन्हें पहचान लिया जाए, मतलब वो जो निशान है वो देख के उन्हें जो है पहचान लिया जाएगा ताकि वो भाग ना पाए। तो बिल्कुल जानवरों की तरह जो है शुरू हुआ करता था उनसे, शुरू बिल्कुल जानवरों की तरह। आज के टाइम पे आप देखते हो ना, गाँव में जिनकी भैंसें वैसे ज्यादा होती हैं, गाय ज्यादा होती है, उनके पे जो है ठप्पा लगा दिया जाता है ताकि इनके से खो जाए या भाग जाए तो उन्हें पकड़ने में आसानी हो कि आपकी भैंस है। तो ऐसे इस दासों के साथ होता था कि दास पे भी ठक्का लगा, ठप्पा लगा दिया जाता था, ये पूरी नक्काशी होती थी उनकी, और वो ऐसा ठप्पा होता था कभी मिटता ही नहीं था वो, मतलब एक पहचान थी गुलामी की, वो एक पहचान बन गई थी वो, ठीक है ना। चलिए अच्छा, अब ये जो टॉपिक है ना, अपन क्या करेंगे बाद में करेंगे, ये जो आखिरी टॉपिक सामाजिक श्रेणियों की बात करी जा रही है यहाँ पर, इस टॉपिक की जो है हम बाद में बात करेंगे, ठीक है ना। चलिए, तो आई होप आपको इतनी जो चीजें हैं वो बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गई होंगी इस चैप्टर में पूरे, ठीक है। इतना क्लियर हुआ जल्दी से बताओ, हाँ या ना, फटाफट से बताओ क्लियर हुआ या नहीं हुआ।
पक्की बात है। अब बात कर लेते हैं हम सामाजिक श्रेणियों के बारे में। अब तक जो है हम कई सारी जो चीजें वो जान चुके हैं कि भैया कि रोमन साम्राज्य में लोग कितने पढ़े लिखे थे, समाज में स्थिति कैसी थी लोगों की, है ना, क्या सिस्टम हुआ करता था, हमने हर चीज के बारे में जाना। अब हम जानेंगे कि भाई जो रोमन साम्राज्य था, यहाँ पर जो समाज था, समाज का ढांचा कैसा था, मतलब समाज कैसे बटा हुआ था। होता है ना कि समाज हमेशा से बटा हुआ रहा है, कुलीन वर्गों में गरीब अमीर, गरीब अमीर, हमेशा जो है समाज जो है दो भागों में जो है विभाजित रहा है, है ना। तो ये जो विभाजन है बेसिकली ये अभी नया का नहीं है, ये बहुत पहले का विभाजन है। तो यहाँ पर हम किसकी बात कर रहे हैं बेसिकली, यहाँ पर जो है हम रोम के साम्राज्य की बात कर रहे हैं कि उनका जो सामाजिक जो ढांचा है वो किस प्रकार का था, उसकी जो है हम बात कर रहे हैं कि रोम का जो समाज में लोग रह रहे हैं वो किस तरीके से जो है बटे हुए थे, है ना, समानताएं थी या फिर असमानताएं थी। तो ऑब्वियस सी बात है, जब राजा वगैरह का जब सीन हुआ करता था, भाई राजा वगैरह रूल किया करते थे, राजा रजवाड़े, तो उस टाइम पर क्या हुआ करता था, अलग अलग जो है श्रेणियां हुआ करती थी। हमारी हमारा पूरा जो समाज है वो बटा हुआ था अमीरी गरीबी में, ठीक है। तो यहाँ पर रोमन साम्राज्य में भी कुछ ऐसे ही अंश दिखाई देते हैं हमें, ठीक है। अगर मैं बात करूं इतिहासकारों की, तो इतिहासकार जो है, इतिहासकार थे एक बहुत बड़े, इनका नाम था टैसिटस, है ना। टैसिटस ने क्या किया, टैसिटस ने प्रारंभिक साम्राज्य के जो है निम्नलिखित सामाजिक समूह को बताया। तो ये बहुत बड़े कौन थे, एक जानकार थे, एक बहुत बड़े इतिहासकार थे। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है शुरुआती जो रोम था, इसके जो सामाजिक, जो उसका सामाजिक ढांचा था उसके बारे में जो है थोड़ा सा बताते हुए इन्होंने बोला कि रोमन साम्राज्य जो था वो चार वर्गों में विभाजित था। रोमन साम्राज्य जो था वो चार वर्गों में विभाजित था, चार नहीं सॉरी पांच, पांच है ना। एक सेनेटर, सेनेटर कौन है याद करो, सेनेटर कौन है भैया, जो असली ताकत जो थी इन्हें प्रतिनिधि माना जाता था बेसिकली, है ना। मतलब एक राजा जो है वो अकेला राजा निर्णय नहीं ले पाएगा जब तक कि जो है सेनेट लोग जो है हाँ ना कर दें, है ना। तो इनका राजा, ये राजा है, है ना, राजा जो है और ये सेनेट है। सेनेट क्या करते थे भाई, सेनेट जो है जो भी निर्णय लिया जाना है उस पर जो है मेन मेन किसका हुआ करता था, मेन जो है सेनेट ही हाँ हाँ भरा करते थे, तभी जो है वो निर्णय लिया जाता था। और जो सेनेट हुआ करते थे कौन थे, तो बड़े बड़े कुलीन वर्ग के लोग हैं, बड़े बड़े व्यापारी जो हैं, ये जो है सेनेट हुआ करते थे। तो समाज में सबसे ऊपर कौन था भाई, ये सेनेट जो थे, है ना। ये सेनेट जो थे बड़े ही आप उससे कुलीन वर्ग से आते थे, ठीक है, बड़े ही ये एलिट लोग हुआ करते थे जो राजा के साथ जो है काम किया करते थे। तो पहले नंबर पे ये सेनेटर लोग हैं, है ना। दूसरे पे क्या अश्वारोही, है ना। अश्वारोही कौन होते हैं भाई, ये ये बड़े ही संपन्न लोग थे, बड़े ही अमीर लोग थे, आप बोल सकते हो कुलीन वर्ग के जो लोग हैं, है ना, इनको नाम दे सकते हो कुलीन वर्ग के जो लोग हैं, जिन पे काफी धन संपत्ति थी, जो काफी बड़ी बड़ी जागीरों के जो है मालिक हुआ करते थे, वो थे ये लोग, है ना। तीसरे कौन है, जनता का जो है सम्माननीय वर्ग। अब एक, एक जनता का एक ऐसा होता है ना, मिडिल क्लास जो होता है बेसिकली, है ना। मिडिल क्लास मतलब, मिडिल क्लास मतलब क्या हो गया, जो भाई ऐसा जो सामान्य वर्ग जो होता है ना, जो मतलब एक मिडिल क्लास की जो जीवन जीता है, जैसे हम लोग क्या है, हम लोग मिडिल क्लास के हैं भाई। अरे भैया हम पे इतना पैसा तो है नहीं कि हम मर्सिडीज ऑडी खरीद लेंगे, लेकिन इतना भी कम नहीं है कि हम भूखे मर रहे हो। तो ऐसे लोग क्या है भाई, ऐसे जो लोग हैं जनता का जो है एक सम्मानीय वर्ग, जो मध्यम वर्ग जो लोग थे, है ना, जो अपना गुजारा कर रहे हैं, बस चल रहा है उनका, बढ़िया चल रहा है उनका, तो ऐसे लोग थे। चौथा वर्ग था भैया निम्नतर वर्ग, मतलब इसमें कौन थे भाई, इसमें जो है गरीब, जो गरीब लोग हैं, गरीब गरीब लोग और जो मजदूर हैं, है ना, मजदूर वगैरह, मतलब जो बहुत गरीबी रेखा में आते हैं वो जो लोग थे उसमें थे। और लास्ट था दास। ये कौन हुआ करते थे भाई? ये वो लोग थे जो किसके अंडर में काम किया करते थे, वो जो है आप बोल सकते हो अश्वारोही वर्ग, और ये जो मध्यम वर्ग है इनके अंडर में जो काम किया करते थे ये कौन थे? ये दास थे, गुलाम हुआ करते थे बेसिकली। इन्हें जो है खरीद खरीद के लाया जाता था और ये किसके अंडर में काम करते थे? ये जो है कुलीन वर्ग और ये जो मध्यम वर्ग है इसके अंडर में जो रह के जो है काम किया करते थे। और सबसे ज्यादा जो दयनीय स्थिति थी वो किसकी थी? वो जो है इस दास वर्ग की ही थी। समझ में आ गया? फटाफट से बताओ हाँ या ना, इतना क्लियर हुआ या नहीं हुआ? जल्दी से बोलो, क्लियर है या नहीं है? बेटा सिविक्स भी पढ़ा देंगे भाई, एक ही इंसान है कितना कितना पढ़ाएगा, हम पढ़ाएँगे, सब कुछ पढ़ाएँगे हम, ठीक है। एक एक चीज जो है पढ़ाऊँगा, बस जो है आपको हार नहीं माननी, बने रहना है साथ में, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर वही था, ऐसे ही कुछ वर्ग था, ऐसे ही कुछ सामाजिक वर्ग था किसका भैया, किसका था? रोमन साम्राज्य का, ठीक है। तो सेनेटर तथा अश्वारोही वर्ग जो अभिजात वर्ग थे, मतलब सेनेटर की हम बात करें, सेनेटर तो बहुत ही अमीर हुआ करते थे, और ये जो अश्वारोही वर्ग जो है, है ना, इन्हीं में से जो है सेनेटर चुन के आ जाया करते थे। मतलब सेनेटर हर कोई तो बनेगा नहीं, अरे भैया हर कोई थोड़ा ना हमारे लोक लोकसभा में संसद बन जाएगा, राज्यसभा में संसद बन जाएगा, है ना। अरे भैया अमीर लोग तो बहुत ज्यादा है हमारे भारत देश में, लेकिन हर कोई जाके संसद बन जाता है क्या? जिनकी बहुत ज्यादा होती है, जिन्हें जनता प्यार करती है, वो जो है वोट डाल के संसद बन जाती है। वैसे ही हम बात करें सेनेटर, तो सेनेटर भी जो है अश्वारोही जो वर्ग था इनसे ही सेनेटर चुन के आया करते थे, लेकिन हर जो है अश्वारोही सेनेटर नहीं बन पाता था। तो पहले नंबर पे तो सेनेटर हो गए, है ना, दूसरे नंबर पे कौन थे? अश्वारोही वर्ग, मतलब ये कुलीन वर्ग थे। और ये दोनों ही कौन थे? ये दोनों ही जो है कुलीन वर्ग के लोग माने जाते थे। दोनों ही बहुत ही अमीर लोग थे, बहुत ही पहुँच वाले लोग थे, बहुत ही ज्यादा ताकत हुआ करती थी इन दोनों के पास, है ना। तो बोल सकते हो आप सेनेटर तथा अश्वारोही जो वर्ग था वो अभिजात वर्ग थे, मतलब अभिजात मतलब एक एलिट वर्ग, मतलब बहुत ही पढ़ा लिखा अमीर, जिसके पास बहुत ज्यादा ताकत है, ऐसा था, ठीक है। चलिए, मध्यम वर्ग में जो है नौकरशाही तक सेना की सेवा से जुड़े हुए थे। अच्छा, मध्यम वर्ग की हम बात करें तो इसमें जो तीसरा वर्ग था ना, ये जनता का सम्मानीय वर्ग है ना, इसे मध्यम वर्ग बोल सकते हो आप। तो मध्यम वर्ग में जो है जो नौकरशाही हुए, जो नौकरी कर रहे हैं भाई, है ना, और जो सेना में काम कर रहे हैं, सेवा, सेना में सेवा कर रहे हैं, तो ये सारी जो नौकरियाँ वगैरह है, मतलब छोटी मोटी जो नौकरियाँ वगैरह होती हैं, सेना में आप भर्ती हो गए, काम कर रहे हो, तो ये सब किसमें आते थे भाई? ये सब जो है मध्यम वर्ग में आया करते थे। इसी वर्ग में जो है समृद्ध सौदागर व किसान भी शामिल थे। और इसी में जो है आप बोल सकते हो जो किसान अच्छी खासी खेती है इनके पास, है ना, और जो थोड़े बहुत व्यापारी हैं छोटे मोटे, वो इसी में आते थे। निम्नतर वर्ग में जो है ग्रामीण श्रमिक आया करते थे, मतलब ग्रामीण श्रमिक जो है, छोटे मोटे किसान जो है, जिन या फिर भूमिहीन मजदूर जो है, वो जो है इसमें आते थे। और लास्ट क्या है भाई? लास्ट हमारा है दास, यानी कि जो गुलाम थे बेसिकली, है ना, जो गुलामी करते थे बेसिकली, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब बात करते हैं परवर्ती रोमन साम्राज्य में जो है प्रथम तीन शताब्दियों से जो है प्रचलित चांदी की मुद्रा जो है प्रणाली समाप्त हो गई थी, क्योंकि स्पेन की जो है खानों से चांदी मिलना बंद हो गई थी। अब यहाँ पर बात हो रही है मुद्रा की, है ना, तो यहाँ पर बात करते हैं परवर्ती, है ना, तो यहाँ पर जो मैंने परवर्ती बताया था ना, तीसरी शताब्दी से पहले और बाद की जो चीजें थी, है ना, परवर्ती मतलब बाद पहले, पूरब की, पूरब मतलब पहले की, जो मतलब परवर्ती रोमन साम्राज्य की हम बात करें, तीसरी शताब्दी से पहले की हम बात करें, तो यहाँ पर क्या हुआ था, परवर्ती रोमन साम्राज्य में जो है प्रथम तीन शताब्दियों, है ना, प्रथम तीन शताब्दियों से प्रचलित जो है चांदी की मुद्रा जो है प्रणाली बंद हो गई थी। मतलब यहाँ पर जो पहले चांदी के सिक्के चला करते थे, तो चांदी के सिक्के जो चल रहे थे इनका प्रचलन जो है बंद हो गया था। क्यों बंद हो गया था? ऐसा बोला जाता है जो स्पेन की खदानें थी, यहाँ से जो है यहाँ पर जो खाने थी बेसिकली, यहाँ पर जो है सिल्वर चांदी जो होती है वो आ, मिलना जो है कम हो गई थी या फिर चांदी में कमी आ गई थी बेसिकली। इस वजह से जो यहाँ पर चांदी के सिक्के जो है मिलना बंद हो गए थे। यहाँ पर स्पेन की जो खाने हैं यहाँ पर चांदी मिलना बंद हो गई थी, ठीक है। सम्राट जो है कॉन्स्टेंटाइन, ये बहुत बड़े सम्राट थे, है ना। तो सम्राट कॉन्स्टेंटाइन ने सोने पर जो आधारित नवीन मौद्रिक प्रणाली स्थापित की। संपूर्ण परवर्ती पुराकाल में जो है इन मुद्राओं का जो है भारी मात्रा में प्रचलन रहा था, है ना। और जैसे हम बात करें कब की भाई, जब तीसरी शताब्दी के बाद की हम बात करें, ये किसकी बात हो रही है, तीसरी शताब्दी के बाद की बात हो रही है, है ना। उसके बाद लेकिन तीन शताब्दियों से पहले की हम बात करें तो इसमें जो है जो कॉन्स्टेंटाइन जो थे, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने जो सोने पर आधारित है ना, सोने सोने चांदी के जो है सिक्के काफी चलाए इन्होंने। तो सोने पर आधारित नवीन मौद्रिक प्रणाली का जो है स्थापना की और संपूर्ण परवर्ती पुराकाल में, मतलब पहले तीसरी शताब्दी से पहले की जो भी चीजें हैं उसमें जो है आप बोल सकते हो सोने और चांदी का जो जो आप बोल सकते हो प्रचलन जो था वो काफी बना हुआ था। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद जो है चांदी सोने में कमी आ गई तो इन सिक्कों का जो प्रचलन जो था वो भी कम हो गया। पहले बहुत ज्यादा था फिर कम हो गया, है ना। तो ये सारी जो चीजें आपको बहुत अच्छे से जो है क्लियर होनी चाहिए। I hope आपको इतनी चीजें जो है क्लियर हो भी गई होंगी, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। रोमन राज्य जो है, देखो रोमन राज्य जो है तानाशाही पर आधारित था। अच्छा, रोमन राज की हम बात करें, मैंने बताया था दो दो तरह के थे, एक, एक में क्या था, एक में जो सेनेटर जो थे, है ना, फिर सेनेटर जो है समाप्त हो गए, समाप्त मतलब इतने पूरी तरह समाप्त नहीं हुए लेकिन सारी ताकत उनकी चली गई। उसके बाद जो है राजा जो है, राजा ने अपने हाथ में ताकत ले ली, राजा जो है तानाशाह बन गया। मैंने बताया था आपको, अगर आपको याद हो तो, ठीक है। चलिए, तो रोमन साम्राज्य जो है तानाशाही पर आधारित था, वहाँ जो है असहमति या आलोचना को जो है कभी कभी जो बर्दाश्त नहीं किया जाता था। तो देखो रोमन साम्राज्य में कभी कभी क्या हुआ है, कभी कभी बहुत अच्छे अच्छे राजा आए हैं। अब कोई रोमन साम्राज्य भाई 700-800 साल पुराना साम्राज्य है तो एक जैसा तो रहेगा नहीं, उसमें कभी कभी तो बहुत अच्छे राजा लोग आए हैं, बहुत सही चीजें चल रही थी, एकदम जो स्वर्ण जो युग चल रहा था लोगों का। लेकिन कभी कभी ऐसे ऐसे कुछ राजा आए हैं जो बहुत ही ज्यादा बेकार थे, मतलब जो वो क्या करते थे, वो जो है बिल्कुल आप बोल सकते हो असहमति या फिर आलोचना बर्दाश्त ही नहीं करते थे। आपने कुछ भी उल्टा सीधा बोला तो आपको जो है मार दिया जाएगा। तो ये सब चलता रहा है रोमन साम्राज्य में, है ना। अब बात कर लेते हैं धार्मिक स्थिति की, है ना। धार्मिक स्थिति के बारे में जो है थोड़ी सी हम चर्चा कर लेते हैं। धार्मिक स्थिति कैसी थी इनकी, धर्म के नाम पर क्या क्या चल रहा था यहाँ पर, तो उसकी हम जो है थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि कौन सा धर्म था इनका, कैसे लोग थे यहाँ पर, धार्मिक लोग थे या फिर कैसे लोग थे, इसकी जो है हम बात कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो यूनान एवं रोमन वासियों की जो है धार्मिक संस्कृति बहुवेदवादी थी। बहुवेदवादी मतलब ये बहुत सारे देवों को माना करते थे, है ना। एक एक ईश्वरवाद नहीं थे, मतलब एक ईश्वर को नहीं मानते थे, बहुत सारे देवी देवताओं को मानते थे। जैसे हम लोग, जैसे हम लोग हिंदू देवी देवता को मानते हैं ना, तो हम कोई एक देवी देवता को मानते हैं, हम शिव जी को मानते हैं, हम ब्रह्मा जी को, विष्णु जी को, कन्हैया जी, लक्ष्मी जी, बहुत सारी। तो माने वहाँ पे बहुत सारे हजारों जो है क्या भाई भगवान है हमारे यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसी जो है ये भी क्या करते थे, अलग अलग देवी देवताओं की पूजा क्या करते थे। यहाँ के लोग जो है अनेक पंथों एवं उपासना पद्धतियों में जो है विश्वास रखते थे। जैसे भैया अनेक चीजों पर मतलब है ना, अनेक चीजों पर जो विश्वास करते थे। जैसे हमारे हिंदू धर्म में होता ना, होता है ना कि हर एक चीज पर जो श्रद्धा होती है अपनी अपनी, तो इनकी भी जो है हर एक चीज पर जो श्रद्धा हुआ करती थी और अलग अलग चीजों की जो है मान्यता प्राप्त, मतलब मान्यता देते थे हर एक चीज को, हर एक चीज को जो है मान्यता दिया करते थे, है ना। यहूदी धर्म रोमन साम्राज्य का जो है एक अन्य प्रमुख धर्म था। इस धर्म में जो है अनेक विविधताएं विद्यमान थी। और हाँ, यहूदी जैसे हम बात करें तो भाई कोई एक छोटा साम्राज्य नहीं था। यहूदी साम्राज्य जो ये, ये जो रोमन साम्राज्य जो था ये बहुत बड़ा साम्राज्य था, है ना। इसमें कोई एक ऐसा नहीं था एक धर्म था, इसमें जो आप देखोगे यहूदी धर्म भी बहुत फला फूला, है ना। और इसमें देखते हो यहाँ पर इसमें कई सारी विविधताएं पाई जाती हैं। जैसे मैं बात करूं यहूदी धर्म की, तो यहाँ पर जो एक ईश्वरवाद की होती है मान्यता, मतलब एक ईश्वर को ही माना जाता है। फिर आप थोड़ी देर में जब देखोगे आगे आगे जैसे बढ़ता जाएगा, फिर क्या आ जाएगा, फिर जो है इस वो आ जाएगा, क्रिश्चियनिटी आ जाएगी, ईसाई धर्म आ जाएगा। और जब ईसाई धर्म आएगा तो ईसाई धर्म की तो ऐसी लहर आएगी कि हर कोई जो है इस धर्म को अपनाने लगेगा, है ना। फिर ज्यादातर जो रोमन साम्राज्य होगा वो ईसाई धर्म अपनाने लगेगा। तो यहाँ पर समय समय पर जो है क्या दिए बदलाव भी यहाँ पर देखने को मिले हैं, ठीक है ना। अच्छा, अब रोमन साम्राज्य, यहाँ पर अब एक बहुत बड़ा प्रश्न आता है कि रोमन साम्राज्य का जो है पतन कैसे हुआ, रोमन साम्राज्य जो था वो पतन कैसे हुआ। हाँ, अगस्ता सबसे अच्छा शासक था बेटा, यहाँ पर फला फूला था वो। हाँ अगस्त, हाँ अगस्तस जो था वो सबसे अच्छा जो है शासक था, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। हाँ, अब यहाँ पर ये देख लेते हैं कि भैया देखो, अब रोमन साम्राज्य के बारे में हम एक एक चीज पढ़ चुके हैं। अब यहाँ पर ये देख लेते हैं कि रोमन साम्राज्य जो था इसका पतन कैसे हुआ, कैसे जो है धीरे धीरे करके जो है इसका पतन होने लगा, इसके बारे में जो है थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो जर्मन मूल के जो है अनेक समूहों ने जो है पश्चिमी साम्राज्य के सभी बड़े प्रांतों पर जो अधिकार कर लिया। अब यहाँ पर, यहाँ पर क्या था, मैंने आपको बताया था कि जर्मनी में जो है, जर्मनी आजकल जो जर्मनी जो है यहाँ पर जो अलग अलग समूह रहा करते थे, है ना। जो एथनिक ग्रुप जो होते हैं, अलग अलग समूह जो होते हैं, जिनकी खुद की क्या होती है, खुद की जो अपनी अलग संस्कृति होती है, अलग अलग समूह थे। इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है इनके पश्चिमी जो साम्राज्य था इनका, मतलब रोम का जो पश्चिमी साम्राज्य जो है उसके बड़े प्रांतों पर जो है इन्होंने कब्जा करना शुरू कर लिया, है ना, अधिकार कर लिया, है ना, और अपने अपने जो है राज्य स्थापित कर लिए, जिन्हें जो है रोमोत्तर बोला जाता है। क्या बोला जाता है, रोमोत्तर बोला जाता है, पोस्ट रोमन, है ना, पोस्ट रोमन मतलब रोमन साम्राज्य के बाद की, है ना, रोमोत्तर बोला जाता है। स्पेन में जो है विशिगोथों का जो है राज था, विशिगोथों के राजा थे, है ना, उनका राज था। गौल में जो है फ्रैंको का राज था और एवं इटली में जो है लोबार्डो का जो है राज आदि प्रमुख रोमोत्तर राज थे। मतलब ये अलग अलग राज थे, इनके नाम दे रखे हैं, जैसे है ना, जैसे विशिगोथ हो गया, ये अलग अलग वंश है बेसिकली, है ना। गौल कहां पर फ्रैंको में है ना, और यहाँ पर इटली में जो है लोबार्डो, तो ये अलग अलग साम्राज्य थे, ये विकसित होने लगे थे और ये बड़े ही बड़े बड़े ही शक्तिशाली साम्राज्य जो थे, ठीक है। सातवीं शताब्दी में क्या हुआ, सातवीं शताब्दी के प्रारंभिक दशकों में जो रोम व ईरान के मध्य युद्ध प्रारंभ हो गया। तो मैंने आपको बताया था, याद करो, थोड़ा सा याद करो, पीछे मुड़ो थोड़ा सा, मैंने बताया था उस टाइम पर दो प्रमुख शक्तियां थी, है ना, एक ईरान की शक्ति थी, ईरान की, और दूसरा रोम, है ना। इन दोनों में जो हमेशा टसल चलती रही थी, हमेशा जो है दोनों में लड़ाई होती रही है, दोनों लड़ाई बहुत ज्यादा करते थे, है ना। तो यहां पर हम बात करें सातवीं शताब्दी के प्रारंभिक दशकों में जो है क्या हुआ भाई, यहां पर रोम और ईरान में जो है बहुत ज्यादा युद्ध देख, देखने को मिले, दोनों जो है आपस में ही लड़ते रहते थे। और मैंने बताया कि भाई दो ही प्रमुख ताकतें थी। चलिए, ईरानी शासकों ने जो है मिस्र सहित जो है समस्त पूर्वी प्रांतों पर जो है नियंत्रण स्थापित कर लिया। अब यहां पर थोड़ा सा पल्ला किसका भारी हो गया, यहां पर थोड़ा सा जो पल्ला है वो भारी हो गया ईरान का। ईरान ने क्या किया भाई, ईरान ने जो है यहां पर पूर्वी प्रांत जो थे, यानी पूर्वी प्रांत जो थे यहां पर रोमन साम्राज्य फैला हुआ था, वहां पर जो है अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया और यहां पर रोमन साम्राज्य को हरा दिया, ठीक है। चलिए, और हाँ, ये ऐसा नहीं है कि भाई एक दिन में ही हरा दिया हो, ये मतलब सालों सालों से चलता रहा, ऐसा नहीं है कि एक दिन में ही सब कुछ जीत लिया हो। अब इनके जो साम्राज्य थे बहुत लंबे बड़े बड़े फैले हुए थे, है ना, बड़े बड़े जगह, मैंने बोला ना तीन तीन महाद्वीपों पर जो है इनका साम्राज्य फैला हुआ था। तो भैया यहां पर क्या हुआ भाई, यहां पर ऐसा तो है नहीं कि एकदम से कब्जा कर लिया होगा, मतलब ये समय के अनुसार जो है चीजें हुई है, ठीक है, बहुत पुराना था ये, समझ में आ गया। चलिए तो यहां पर देखते हैं आगे। हाँ, अब यहां पर क्या हुआ, ईरानी शासकों ने जो है मिस्र, हाँ तो यहां पर यहां तक पढ़ लिया था हमने। अब क्या हुआ, परंतु बाइजेंटाइन जो बाइजेंटाइन की हम बात करें, रोमन साम्राज्य के लिए जो प्रयुक्त नाम प्रयुक्त नया नाम था, जो बाइजेंटाइन की बात करें बाइजेंटाइन, है ना? बाइजेंटाइन ने जो है 620 ईस्वी के दशक में इन प्रांतों पर जो है पुनर्नियंत्रण स्थापित कर लिया। अब भाई रोमन साम्राज्य का जो एक नया नया नाम आया भाई, ये बाइजेंटाइन नाम था इसका, बाइजेंटाइन। बाइजेंटाइन बहुत ही, आप बोल सकते हो, एक राजा था और ये काफी, आप बोल सकते हो, बाइजेंटाइन एम्पायर के नाम से भी जाना जाता है। एक नया एम्पायर आया था, एक नया साम्राज्य था बाइजेंटाइन साम्राज्य, है ना? और ये रोमन साम्राज्य के अंदर से ही निकला था, तो रोमन साम्राज्य के लिए एक नया प्रयुक्त नया नाम था ये, है ना? तो बाइजेंटाइन साम्राज्य के नाम से जाना जाता है बेसिकली, रोम साम्राज्य को ही बोल देते हैं, बाद में इसका नाम बाइजेंटाइन ही पड़ गया था, बाइजेंटाइन साम्राज्य, है ना? तो बाइजेंटाइन जो था, इसने 620 ईस्वी में क्या हुआ, 620 ईस्वी के दशक में जो है इन पर जो है पुनर् जो है क्या कर लिया, नियंत्रण हासिल कर लिया इन राज्यों पर, मतलब जो भी इसने हारे थे उन पर जो है फिर से जो है नियंत्रण हासिल कर लिया। अब क्या हुआ, प्राचीन विश्व इतिहास की जो है सबसे महत्वपूर्ण घटना जो है सातवीं शताब्दी में अरब प्रदेश में इस्लाम का विस्तार था। अब यहां पर एक जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि 600 ईस्वी की बात है ना, 600 साढ़े छह सौ ईस्वी के बाद यहां पर एक नया धर्म आ जाता है। क्लियर है? चलिए तो आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब यहां पर क्या हुआ भाई, अब यहां पर होता क्या है, एक बहुत ही नया बदलाव होता है। कौन सा बदलाव होता है कि यहां पर इस्लाम का उदय हो जाता है। और जब इस्लाम का उदय होता है, और इस्लाम का उदय हुआ कहां पे था, तो ये सऊदी अरेबिया जो आज का देश है, सऊदी अरेबिया, यहां पर जो है इस्लाम का उदय हुआ। और जब इस्लाम का उदय हुआ ना, तो यहां पर सारी चीजें जो है बदल जाती हैं, है ना। यहां पर लोग जो है इस्लाम से बहुत ज्यादा प्रभावित होने लगते हैं और आप देखोगे अलग अलग जो नए नए जो साम्राज्य हैं ये जो है जन्म लेने लगते हैं। फिर यहां से आप देखोगे यहां से धीरे धीरे जो है रोमन साम्राज्य का जो है पतन होने लगेगा। ठीक है, तो यहां पर बात कर लेते हैं प्राचीन विश्व इतिहास की सबसे महत्वपूर्ण घटना क्या है भाई, सातवीं शताब्दी है ना। सातवीं शताब्दी में जो है अरब प्रदेश में इस्लाम का विस्तार होता है और बहुत ज्यादा विस्तार होता है, और इसे जो है प्राचीन विश्व इतिहास की सबसे महत्वपूर्ण राजनीतिक क्रांति माना जाता है। और जब इस्लाम का उदय होता है ना, तो यहां पर ऐसा माना गया कि मतलब इसने जो है सब कुछ बदल के रख दिया। यहां पर आप देखोगे बड़े बड़े राजा आएंगे जिन्होंने इस्लाम को कबूला है ना, और फिर जो है उन्होंने अपने साम्राज्य को जो है बहुत आगे बढ़ाया। ठीक है ना, तो ये सब होने लगता है। अब हुआ क्या, सुनो यहां पर, है ना, चलो सुनो यहां, यहां पर क्या हुआ बेसिकली, यहां पर देखो हुआ ये कि जब रोमन साम्राज्य आया, जब इस्लाम का उदय हुआ और यहां पर रोमन साम्राज्य भी एक तरफ काम कर रहा था, तो यहां पर दोनों में टसल होने लगती है। फिर दो ग्रुप बट जाते हैं, एक तरफ इस्लाम और एक तरफ ईसाई। अब यहां पर धर्म के नाम पर जो है लड़ाई होती है, है ना। अब यहां पर लोग जो है धर्म के नाम पर लड़ते हैं, कौन ईसाई धर्म जीतेगा या फिर इस्लाम धर्म जीतेगा। एक दोनों धर्म के बीच में टसल होती है। फिर आप देखोगे अलग अलग जो है बदलाव मिलते रहेंगे आपको। फिर यहाँ पे देखोगे धीरे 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 जो है यहाँ पर इसे इसका डिक्लाइन होने लगेगा। फिर आप देखोगे कभी ये जो ये जो इस्लाम के जो लोग हैं ये अपनी तारीफ करेंगे, वो अपनी तारीफ करेंगे, ये आपस में लड़ते रहेंगे और यहाँ पर ऐसी जो चीजें हैं वो चलती रहेंगी। ठीक है, तो इसी के साथ क्या हुआ है ना, इसी के साथ क्या हुआ, हमारा जो चैप्टर जो है वो खत्म हो गया है ना। अब ये कुछ टर्म्स हैं, इनकी हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा, आपको शायद जो है यहाँ पर दिक्कत हुई होगी, आपकी किताब में सारे टर्म्स दे रखे हैं, है ना। पहला है भाई वर्ष वृत्तांत, है ना। वर्ष वृत्तांत क्या होता है बेसिकली, तो देखो जो इतिहासकार थे ना बेसिकली लिखा करते थे, जो इतिहासकार थे ये लिखा करते थे, history लिखा करते थे, इतिहास लिखा करते थे। तो जो इतिहास लिखते थे ना बेसिकली, ये जो इतिहास लिखते थे है ना, तो इतिहासकारों को ही क्या बोल दिया जाता था, यहाँ पर इतिहास लिखने को ही बोल दिया जाता था, इस काल को ही क्या बोल, एक साल में एक, हर साल लिखा जाता था बेसिकली, है ना, तो इसको ही बोला जाता था वर्ष वृत्तांत। ठीक है, तो देखो सम, समकालीन इतिहासकारों द्वारा लिखा गया उस काल का इतिहास क्या बोला जाता था, उसको हम बोलते थे वर्ष वृत्तांत। मतलब उस टाइम पर क्या था भाई, अलग अलग हिस्टोरियंस हुआ करते थे अलग अलग इतिहासकार हुआ करते थे, है ना। जब अलग अलग इतिहासकार हुआ करते थे, हर साल कुछ ना कुछ लिखते थे, बेसिकली प्रतिवर्ष कुछ लिखते थे, तो उसके हमने क्या बोल दिया, उसके हमने वर्ष वृत्तांत बोल दिया, जो हर साल लिखा जाता था, है ना। पेपायरस क्या था भाई, तो पेपायरस क्या होता है, एक पौधा होता है बेसिकली, है ना, एक जो है पौधा होता है जो कहां पाया जाता है भाई, तो जो है मिस्र में नील नदी के किनारे जो है उगा हुआ जो है एक वृक्ष होता है बेसिकली, वहां पाया जाता है बेसिकली, है ना। और रोमन काल में जो है इसी पौधे के पत्तों पर जो है वर्ष वृत्तांत लिखा जाता था। और हाँ, ये जो आ, लिखा जाता था, ये जो वर्ष वृत्तांत था, ये उस टाइम पेपर वगैरह हुआ नहीं करते थे इतने ज्यादा, तो ये इस पेपायरस के पौधे पर ही जो है लिखा जाया करता था, तो याद रख लेना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पेपायरस जो है, पेपायरस शास्त्री कौन है भाई, तो देखो पेपायरस पत्रों पर संविदा पत्र, लेख, संवाद व पत्र व सरकारी दस्तावेजों को लिखने एवं प्रकाशित करने वाले वैज्ञानिक को क्या बोला जाता था, यहाँ पर पेपायरस शास्त्री बोला जाता था। यानी कि उस उन पेपायरस के पत्तों पर जो लिखा जाता था, जो बंदा लिखता था, जो इंसान लिखता था, उसे हम बोलते थे पेपायरस शास्त्री। ये सारे जो टर्म्स यूज हुए हैं आपके कहीं ना कहीं किताब में, ठीक है, तो याद रखना, है ना। ताचिन क्या था भाई, ताचिन, है ना, ताचिन के बारे में मैंने बताया था आपको। तो रोमन साम्राज्य का जो विस्तार भूमध्य सागर था, उत्तर व दक्षिण दोनों दिशाओं में सागर के निकट स्थित समस्त प्रदेशों पर था। दूसरी ओर कैस्पियन सागर के दक्षिण में पूर्वी अरब तक का जो है समस्त क्षेत्र एवं कभी-कभी अफगानिस्तान के कुछ भाग भी जो है ईरान के नियंत्रण में थे। तो इन दोनों महाशक्तियों ने जो है समस्त विश्व के अधिकांश भागों पर जो है परस्पर बांट लिया था, और जिसे जो है चीन के लोग जो है ताचिन कहते थे। समझ में आ गया? यानी कि मैंने बताया आपको, क्या बोला मैंने आपको, मैंने बोला आपको ये देखो ये दोनों ताकतें थी, एक तरफ था भाई देखो ताज, एक तरफ थे भैया ईरान और दूसरी तरफ थे रोमन, और इन दोनों ने मिलकर क्या कर लिया था, दोनों ही दुनिया के बड़े बड़े जो हिस्से थे उन्हें जो है आपस में बांट लिया था। इन दोनों ही हिस्सों को जो आपस में बांट लिया था, जब बांट लिया बेसिकली तो इनको जो है चाइनीज लोग क्या बुलाते थे, चाइनीज लोग इन्हें बुलाते थे ताचिन, ठीक है ना। तो आई होप आपको इतनी जो चीजें हैं वो क्लियर हो गई हैं, सारा जो चैप्टर है वो हमारा क्लियर हो गया होगा एंड समाप्त भी हो गया, पूरा चैप्टर जो है खत्म हो गया, मतलब पूरा एक एक चैप्टर जो है मैंने, एक एक चीज जो है मैंने आपको इस चैप्टर से रिलेटेड मैंने पढ़ा दिया, ठीक है। क्लियर हुआ या नहीं हुआ? फटाफट से बोला हाँ या ना, हाँ या ना। विदा लें आपसे हम। हाँ, तीसरी शताब्दी संकट के लिए याद की जाती है, बिल्कुल सही बात है बेटा, ठीक है। चलिए, तो आई होप आपको सारी जो चीजें हैं वो क्लियर हो गई होंगी। अब हम मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।